नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं अली सर ADDA247 के CUET Hindi channel पर आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। यूपी बोर्ड के मेरे प्यारे बच्चों, फटाफट से जुड़ जाइए। मैं आप लोगों के बीच में फिर से history का एक और Model Paper लेकर आया हूं, तो फटाफट जुड़ जाइए प्यारे बच्चों। आज हम लोग एक और Model Paper लगाएंगे। हम लोगों का आगाज हो चुका है 2 मार्च के लिए बच्चे, और आप लोगों से वादा है, आप लोगों से प्रॉमिस है, जो आप लोग समझना चाहें, जिस भाषा में समझना चाहें, पेपर यहीं से आने हैं, पेपर यहीं से आएगा। और जब 2 मार्च को शाम को मैं पेपर डिस्कस कर रहा हूं आपके बीच में, कहूंगा कि इस तारीख को फलाना लेक्चर देख लो, ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों से क्या किया था, डिस्कस किया था। तो बिल्कुल भी घबराएं नहीं आप लोग, सिर्फ जुड़े रहें, ठीक है। ये दो, दो से तीन दिन आप लोगों के बीच में जो बचे हैं, इसको बहुत अच्छे तरीके से आपको क्या करना है, ठीक है, क्योंकि अब आप लोगों को किताबों पे ध्यान नहीं देना, जितना पढ़ना था साल भर में पढ़ लिया, ठीक है। आप सिर्फ Model Paper लगाओ, ठीक है, प्रैक्टिस करो ज्यादा से ज्यादा, कैसे आप लोग याद रख सकते हो। अली सर से सुनो स्टोरी, ठीक है, कैसे आप लोग यहां पर याद रख सकते हो इसमें। चलिए तो बात करें बच्चे, फटाफट से कमेंट करके जुड़ जाइए सेशन में। चलो शेयर कर दो फटाफट से, शेयर कर दो, शेयर भी कर दो सेशन को, लाइक करो, कमेंट करो बच्चों फटाफट, उपस्थिति दर्ज कराओ अपनी कि कैसे आप लोग यहाँ पर उपस्थिति दर्ज कराएं फटाफट से। चलिए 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 बच्चों, बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया, वेरी गुड बच्चे, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बहुत बढ़िया बच्चे, गुड। चलो तो बच्चे फटाफट अंदाज में हम लोग आगे बढ़ते हैं, चर्चा करते हैं हम लोग कि हम लोगों का जो आज का Model Paper है उसमें सबसे पहले आप लोगों के सामने 10 बहुविकल्पी प्रश्न आएंगे, फिर आप लोगों के सामने अति लघुत्तरी आएंगे, फिर लघुत्तरी आएंगे, फिर दीर्घ उत्तरी आएंगे 3। उसके बाद जैसा आप सब जानते हैं हम लोगों का ऐतिहासिक घटनाक्रम तिथि आएंगी, और उसके बाद आप लोगों को जो देखने को मिलेगा वो देखने को मिलेगा मानचित्र संबंधित कार्य। तो बच्चों पूरा पेपर है, टेंशन ना लो, ठीक है। सिर्फ आप लोगों का काम जो है वो अच्छे से यहाँ बैठ के उसको सुनना है, कमेंट करके आंसर देना है, ठीक है बच्चे, सिर्फ इतना आप लोगों का यहाँ पर क्या है काम है। चलिए आगे बढ़े। चलिए क्वेश्चन ले रहा हूं मैं, उपस्थिति दर्ज कराते रहे, शेयर करते रहो आप लोग। चलिए पहला क्वेश्चन आ रहा है आपके बीच में, क्या आ रहा है बच्चे आप लोगों के बीच में? पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या आ रहा है बच्चों, देखो आप लोग, पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन बहुविकल्पी प्रश्न है, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किसके अभिलेखों में राजा को देवताओं का प्रिय बताया गया है? किसके अभिलेखों में, ठीक है, किसको राज, किस राजा को, ठीक है, क्या बताया गया है, देवताओं का प्रिय बताया गया है। कोई बताएगा बच्चे फटाफट कमेंट करके इसका सही उत्तर क्या होगा? कमेंट करो और इसका सही उत्तर दो बच्चों, फटाफट कमेंट करो और इसका क्या देना है बच्चे आप लोगों को सही उत्तर देना है।
चलिए वेरी गुड वेरी गुड। चलिए बच्चों बात करें इसका सही उत्तर क्या होगा। ठीक है, क्वेश्चन क्या आ जाए आप लोगों को, निम्नलिखित में से किसके अभिलेखों में राजा को देवताओं का प्रिय कहा जाता है बच्चे? तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा, बिल्कुल आप लोग सही उत्तर दे रहे हैं, बिल्कुल ठीक है बच्चों। इसका सही उत्तर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर देखने को मिलेगा हम लोगों को अशोक। क्या देखने को मिलेगा बच्चे? राइट आंसर इसका हम लोगों को अशोक देखने को मिलता है। क्यों अशोक देखने को मिलता है बच्चे? सुनना, अशोक को उसके अभिलेखों पर, ठीक है, उसके अभिलेखों पर देवानाम प्रिय कहा गया है। क्या कहा गया है बच्चा? देवानाम प्रिय। क्या कहा गया है? देवानाम प्रिय का मतलब क्या होता है बच्चे? देवताओं का प्रिय। ये अशोक को उसके अभिलेखों पे कहा गया है। क्या कहा गया है? देवानाम प्रियदर्शी, प्रियदर्शी, समझ रहे ना? इस प्रकार के नामों से उद्घोषित किया गया है उसके अभिलेखों पे। अशोक का नाम अशोक अभिलेखों पे बड़ा कम मिलता है बच्चे। अशोक का नाम अशोक सिर्फ चार ही अभिलेख है जिसपे अशोक का नाम अशोक मिला है। कौन कौन से? एक मास्की जो कर्नाटक से मिला है, गुर्जरा मध्य प्रदेश के दतिया से, उदगेलम और नेट्टूर ये दोनों भी कर्नाटक से मिले हैं। ये चार ऐसे अभिलेख हैं जिसपे अशोक का नाम अशोक हम लोगों को देखने को मिलता है। और इसमें नाम क्या मिलता है पता है बच्चे? देवनाम प्रियदर्शी प्रियदर्शी अशोक। अशोक वहां पर इस फॉर्म में लिखा है, ठीक है। बाकी अशोक के जितने भी अभिलेख है ना बच्चे, या तो उस पर देवानाम प्रिय लिखा है या फिर सिर्फ प्रियदर्शी लिखा है, ठीक, समझ रहे हैं ना बच्चे? इन दोनों ही नामों का क्या किया गया है? उल्लेख किया गया है, ठीक है। चलिए इतना समझ गए, देवानाम प्रिय का मतलब क्या होता है? देवताओं का प्रिय। किसे कहा जाता था? तो अशोक को कहा जाता था। समझ में आया इतना? चलिए आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं बच्चे, अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन, ठीक है, महाभारत के रचयिता कौन थे? क्वेश्चन क्या है बच्चे? महाभारत के रचयिता कौन थे? <coughs> महाभारत के, महाभारत के रचयिता कौन थे? फटाफट से, महाभारत के रचयिता कौन थे? महाभारत के रचयिता कौन थे? चार ऑप्शन है बच्चों आपके पास, कौन? कृष्णा, व्यास, विदुर या अर्जुन। फटाफट कमेंट करो, इसका सही उत्तर दो प्यारे बच्चों, कमेंट करो और इसका क्या दो बच्चे? सही उत्तर दो आप लोग, सही उत्तर, सही उत्तर दो, ठीक है, सही उत्तर दो प्यारे बच्चों जल्दी से।
चलिए वेरी गुड वेरी गुड। चलिए बच्चों बात करें हम लोग इसका सही उत्तर क्या होगा, तो बच्चे इसका सही उत्तर जो होगा वो व्यास होगा। ठीक है, महाभारत की रचना व्यास, बिल्कुल आप लोग भी सही दे रहे हैं। व्यास मतलब कौन बच्चे, तो वेद व्यास। ठीक है, वेद व्यास के द्वारा ही हम लोगों को महाभारत की रचना देखने को मिलती है। महाभारत किसने लिखी बच्चे, तो वेद व्यास जी के द्वारा लिखी गई है। और एक चीज बताऊं बच्चों आप लोगों को, वेद व्यास ने सिर्फ महाभारत ही नहीं लिखी बच्चे, इनके द्वारा तीन ग्रंथ और लिखे गए हैं, इनके द्वारा तीन वेद भी लिखे गए हैं बच्चे। कौन कौन से वेद लिखे गए इनके द्वारा, तो तीन वेद कौन कौन से बच्चे, तो ऋग्वेद, ठीक है, कौन सा वेद लिखा गया इनके द्वारा, ऋग्वेद। इनके द्वारा यजुर्वेद लिखा गया। कौन सा वेद लिखा गया, यजुर्वेद। और सामवेद भी इनके द्वारा ही लिखा गया है। तो ये भी आप लोग नोट करके लिख लेना बच्चों, ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि ऋग्वेद किसने लिखा, यजुर्वेद किसने लिखा, सामवेद किसने लिखा, तो इसके भी रचयिता वेद व्यास है और महाभारत के भी रचयिता यही है। कुल मिला के कितने ग्रंथ लिखे बच्चे इन्होंने, तो कुल मिला के चार ग्रंथ इनके द्वारा लिखे गए। इतना समझ में आया? चलो अगला क्वेश्चन लेते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या आ रहा है बच्चे, देखो बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? गौतम बुद्ध का क्या बताना है बच्चे आप लोगों को, गौतम बुद्ध का जन्म बताना है। चार ऑप्शन है, कितने ऑप्शन है बच्चे आप लोगों के पास, चार ऑप्शन है, कपिलवस्तु, लुम्बिनी, उर्वेला या कुशीनगर। फटाफट से कमेंट में इसका उत्तर दो बच्चों, फटाफट कमेंट करो बच्चों और इसका सही उत्तर दो प्यारे बच्चों, कमेंट करो और इसका क्या देना है आप लोगों को, सही उत्तर देना है। कमेंट करो और इसका क्या दो बच्चे, सही उत्तर दो। क्या देना है बच्चे आप लोगों को, इसका सही उत्तर देना है। चलिए वेरी गुड वेरी गुड बच्चों, बहुत बढ़िया बच्चों। इसका सही उत्तर क्या होगा ना बच्चों, इसका सही उत्तर होगा लुम्बिनी। अब ये तो आप लोगों को याद ही हो चुका होगा, गौतम बुद्ध का जन्म, जन्म कहाँ, लुम्बिनी के अंदर। लुम्बिनी में ही गौतम बुद्ध का हम लोगों को क्या देखने को मिलता है बच्चे, तो जन्म देखने को मिलता है। कहाँ पर, लुम्बिनी में गौतम बुद्ध का क्या हुआ था, तो जन्म हम लोगों को देखने को मिलता है। लुम्बिनी कहाँ पड़ता है बच्चे, लुम्बिनी तो नेपाल में पड़ता है। कई बार तो एग्जाम में यही पूछ लिया गया है, ठीक है, क्या पूछ लिया गया कि लुम्बिनी कहाँ पड़ता है, तो नेपाल में, भारत में नहीं है।
ठीक है, बिहार में भी बिहार, आप लोग भारत में बिहार लगा देते हो, ये लगा देते हो, तो ये आप लोग गलत हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़े बच्चे। तो ये बात हुई हम लोगों की नेपाल लुम्बिनी, लुम्बिनी में ही गौतम बुद्ध का जन्म था। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या आ रहा है आपके बीच में? ऋग्वेद में, ऋग्वेद में ऋत, ऋत शब्द का क्या तात्पर्य है? ठीक है, तो बताइए फटाफट कमेंट करिए। प्राकृतिक एवं नैतिक धर्म, यज्ञ, देवता या ऋषि। ठीक है, जल्दी से कमेंट करो फटाफट बच्चों, सही उत्तर दो आप लोग। सही उत्तर क्या होगा इसका? सही उत्तर दो बच्चे फटाफट से। चलिए, वेरी गुड वेरी गुड। चलो बच्चों मैं बताता हूं इसका सही उत्तर क्या है। तो इसका सही उत्तर होगा प्रकृति एवं नैतिक धर्म। ठीक है बच्चे, ऋग्वेद में ऋत शब्द का क्या तात्पर्य है बच्चे? तो प्रकृति एवं नैतिक धर्म ही इस शब्द का क्या है तात्पर्य हम लोगों को देखने को मिलता है। प्रकृति, मानव का प्रकृति तथा नैतिक ही क्या होना चाहिए, धर्म होना चाहिए। इसमें ऋग्वेद में ऋत शब्द का यही तात्पर्य है। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, ये आप लोगों को लिख के रखना चाहिए बच्चों। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है बच्चे? विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? अगला क्वेश्चन क्या है बच्चे? विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? जो लगातार मेरे साथ में मॉडल पेपर करते आ रहे हैं आप लोग, ठीक है, और इस क्वेश्चन को आसानी से आप लोग उत्तर दे दोगे। फटाफट से बताइए, चार ऑप्शन है आपके पास, कौन कौन से? हरिहर और बुक्का, कृष्णदेव राय, राम राय या देवराय सेकंड। फटाफट कमेंट करो बच्चों और इसका सही उत्तर दो। ठीक है, फटाफट कमेंट करें और आप लोग इसका क्या दें, सही उत्तर दो। ठीक है, फटाफट कमेंट करो और इसका सही उत्तर दो।
चलिए वेरी गुड, सबके कमेंट आ रहे हैं बच्चों। इसका सही उत्तर है हरिहर एवं बुक्का। किसने की बच्चे? हरिहर एवं बुक्का ने ही विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी। कब की थी बच्चे? तो 1336 में हरिहर और बुक्का के द्वारा विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की गई थी। बच्चों एक चीज बता दूं आप लोगों को, बार बार बताना पड़ती है, ठीक है, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। विजयनगर साम्राज्य में आप लोग देखोगे ना, क्या देखोगे बच्चे विजयनगर साम्राज्य में आप लोग? तो विजयनगर साम्राज्य में चार डायनेस्टी थी। कितनी डायनेस्टी थी बच्चे? तो चार हम लोगों को देखने को मिलती है। चार कौन कौन सी? तो एक हम लोगों को संगम देखने को मिलती है। एक कौन देखने को मिलती है? संगम। एक हम लोगों को सुलू देखने को मिलती है। कौन देखने को मिलती है बच्चे? सुलू। एक हम लोगों को तुलु देखने को मिलती है और एक हम लोगों को देखने को मिलती है अरवीडु। एक कौन देखने को मिलती है बच्चे? अरवीडु हम लोगों को देखने को मिलती है। और संगम इस विजयनगर साम्राज्य में पहली डायनेस्टी संगम थी और इसी की स्थापना हरिहर, हरिहर व बुक्का के द्वारा की गई थी। इसी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी बच्चे? तो हरिहर व बुक्का के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। और कब की गई थी? तो ये मैंने आप लोगों को बताया 1336 में। यही विजयनगर साम्राज्य हम लोगों को देखने को मिलता है। कहाँ देखने को मिलता है विजयनगर साम्राज्य? तो कर्नाटक में ये हम लोगों को देखने को मिलता है। कहाँ देखने को मिलता है? तो ये कर्नाटक में हुआ करता था। चलिए आगे बढ़े बच्चे, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आ रहा है जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? अगला क्वेश्चन क्या आ रहा है बच्चे? जलियांवाला बाग हत्याकांड, फटाफट कमेंट करो। जलियांवाला बाग 1918, 1919, 1920 या 1921? कमेंट करो प्यारे बच्चों जल्दी से और इसका सही उत्तर बताओ कि सर इसका उत्तर ये होगा। ठीक है, बताओ जल्दी से इसका उत्तर क्या होगा। चलिए वेरी गुड, आने लगे हैं उत्तर। Very good very good very good बच्चों, बहुत बढ़िया। बच्चों बात करें हम लोग इसका जलियांवाला बाग हत्याकांड, ठीक है। सबसे पहले तो बता दूं क्यों हुआ, तो आप लोग देखोगे ना इसका सही उत्तर क्या होगा, 1919 is the right answer. ठीक है, सुनना क्यों हुआ था जलियांवाला बाग, क्या कारण था पीछे, तो आप लोग देखोगे ना एक अंग्रेज एक कानून लेकर आए थे जिसको रोलेट एक्ट कहा जाता है। क्या कहा जाता है बच्चे? Rowlatt act. ये मार्च 1919 की बात थी, ठीक है। और ये अप्रैल, वो 13 अप्रैल को हम लोगों को ये घटना देखने को मिलती है। कब देखने को मिलती है? 13 अप्रैल 1919 को। और ये मार्च 1919 में रोलेट एक्ट इन लोगों ने पारित किया। इसमें क्या हुआ ना बच्चे, रोलेट एक्ट में कि मजिस्ट्रेट को पावर दी गई कि बिना, ठीक है, कार्रवाई किए ही या बिना कारण बताए ही किसी भी व्यक्ति को क्या किया जा सकता है, गिरफ्तार किया जा सकता है, बिना कारण बताए। समझ रहे ना, बिना कारण बताए कि तुम्हें गिरफ्तार क्यों किया जा रहा है, ठीक है। ऐसा कानून लेकर आए अंग्रेज रोलेट एक्ट। और ये लाने का मकसद जो था वो था सिर्फ जो क्रांतिकारी गतिविधियां जो चल रही थी बच्चों, ठीक है, इसको कहीं ना कहीं अंग्रेजों को क्या करना था, दबाना था, और उसी को दबाने के लिए वो रोलेट एक्ट लेकर आए, ठीक है। अब जब रोलेट एक्ट आया ना बच्चों, इसका जोर शोर से विरोध होना चालू हुआ चारों तरफ भारत में। और यही हम लोगों को पंजाब में भी देखने को मिलता है कि हिंदू मुस्लिम एकता के संबंधित एक रैली निकाल रहे थे दो लोग, सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल, ठीक है। इन दोनों लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया और गिरफ्तार कर लिया गया ना तो फिर इनके विरोध में, ठीक है, कुछ लोग जलियांवाला बाग अमृतसर के अंदर, ठीक है, धरना प्रदर्शन कर रहे थे। तो उन्हीं पर 13 अप्रैल 1919 को, ठीक है, ओ डायर और आर डायर दोनों ने, ठीक है, क्या चलवा दी थी, गोली चलवा दी थी। ये लोग जलियांवाला बाग में जितने भी लोग बैठे थे हजारों की संख्या में थे, हजारों की संख्या में मारे गए। सरकार ने तो कम 400-500 लोगों के आंकड़े दिए थे, लेकिन ऑथेंटिक जो कांग्रेस ने उस समय समिति बनाई थी जलियांवाला बाग में कितने लोग मारे गए, तो मिनिमम 2000 लोगों की उन्होंने बात वहाँ पर की थी। तो खूब लोग मारे गए थे। यह हत्याकांड भारतीय इतिहास में, ठीक है, एक बड़ा हत्याकांड हम लोगों को देखने को मिलता है जो अंग्रेजों के समय में हम लोगों को होता हुआ दिखाई देता है। तो रोलेट एक्ट की वजह से ही जलियांवाला बाग हम लोगों को देखने को मिलता है, ठीक है। कब हुआ था? 13 अप्रैल 1919 में बच्चे, ठीक है। याद रखना, आप लोगों से कई बार यही ऑप्शन में तारीख भी पूछ ली जाती है कि जलियांवाला बाग किस तारीख को हुआ था। यहाँ लिख दे 12 अप्रैल, यहाँ लिख देगा 11, यहाँ लिख देगा 13, यहाँ लिख देगा 14। तो 13 is a right answer. 13 क्या होगा बच्चे? तो आप लोगों का बिल्कुल सही उत्तर होगा। चलिए आगे बढ़े बच्चे, अब आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या आ रहा है बच्चे आप लोगों के बीच में? अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन आ रहा है निजामुद्दीन औलिया की दरगाह कहाँ है? अगला क्वेश्चन क्या है बच्चे? निजामुद्दीन औलिया की दरगाह कहाँ है, ये आप लोगों को बताना है। चार ऑप्शन है बच्चे, अजमेर, दिल्ली, अयोध्या या जयपुर, ठीक है। फटाफट कमेंट करो और इसका सही उत्तर दो प्यारे बच्चों। इसका क्या देना है आप लोगों को? सही उत्तर देना है। फटाफट कमेंट करो बच्चों, सही उत्तर दो इसका। ओ बबुआ बताओ जल्दी से। चलिए वेरी गुड वेरी गुड बच्चों, निजामुद्दीन औलिया की दरगाह दिल्ली में है। कहाँ देखने को मिलती है हम लोगों को इनकी दरगाह? दिल्ली में देखने को मिलती है निजामुद्दीन औलिया। निजामुद्दीन औलिया एक चिश्ती संप्रदाय के हम लोगों को एक सूफी संत देखने को मिलते हैं बच्चे। इनकी उपाधि की हम लोग बात करें तो महबूब इलाही इनको कहा जाता है, ठीक है। इनकी योग में बड़ी रुचि रही, प्राणायाम ये रोज किया करते थे, ठीक है। इनको योगी बाबा के नाम से भी जाना जाता है, किसको? निजामुद्दीन औलिया को। बड़े ही प्रसिद्ध सूफी संत हैं। इनकी दरगाह आप लोगों को देखने को मिल जाएगी दिल्ली के अंदर, ठीक है बच्चे। चलिए आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या आ रहा है आप लोगों का? अगला क्वेश्चन, महात्मा गांधी ने महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन कब आरंभ किया था? क्वेश्चन क्या रहा बच्चे, महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन कब प्रारंभ किया था? चार ऑप्शन है, ठीक है, चार ऑप्शन है, 1928, 1926, 1924, 1922। फटाफट कमेंट करो और इसका सही उत्तर आप लोग दो, ठीक है। क्या देना है आप लोगों को, फटाफट कमेंट करके इसका सही उत्तर देना है। चलिए बच्चों बात करें हम लोग, कमेंट बिल्कुल राइट है आप लोगों को, बिल्कुल बिल्कुल वेरी गुड वेरी गुड। चलिए बच्चों बात करें महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन कब प्रारंभ किया था? बच्चे इसका सही उत्तर होगा 1920, ठीक है। बात थी 1 अगस्त 1920 की। कब की बात है बच्चे? 1 अगस्त 1920 को हम लोगों को देखने को मिलता है कि गांधी जी के द्वारा असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया गया था। क्यों किया गया था इसके कारण कुछ बताऊं आप लोग तो इसका भी कारण रोलेट एक्ट था। क्या था बच्चे? रोलेट, रोलेट एक्ट, ठीक है, रोलेट एक्ट था, ठीक है, ये पहला कारण था इसका। दूसरा कारण क्या था तो मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार। जनरली आप लोग इसको भारत शासन अधिनियम भी कहते हैं। क्या कहते हैं आप लोग बच्चे? भारत शासन अधिनियम 1919, ठीक है, भारत शासन, ठीक है, भारत शासन अधिनियम 1919, ठीक है, ये भी आप लोगों को एक कारण देखने को मिलेगा। तीसरा कारण क्या था बच्चे? जलियांवाला बाग, ठीक है, जलियांवाला बाग हत्याकांड, ये भी कारण देखने को मिलेगा। चौथा कारण क्या था? प्रथम विश्व युद्ध। प्रथम विश्व युद्ध में जो भारत को गरीबी बेरोजगारी में धक्के लगाए अंग्रेजों के द्वारा, इसके कारण भी गांधी जी ने असहयोग आंदोलन क्या किया था? प्रारंभ किया था। समझ में आया इतना आप लोगों को? चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं, ठीक है, अगला क्वेश्चन। तारीख भी याद रखना बच्चों आप लोग, तारीख भी आप लोगों को एग्जाम में क्या कर ली जाती है, कई बार पूछ ली जाती है कि असहयोग आंदोलन किस तिथि को प्रारंभ हुआ था। तो यहाँ आप लोगों को लिख देगा 31 अगस्त, 1 अगस्त, 9 अगस्त या 8 अगस्त, समझ रहे हैं ना। इतने में तो आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे, इतने अगस्त में तो, ठीक है, बड़ा आसान है आप लोगों को क्या करना, कंफ्यूज करना। तो एक चीज़ सुनना, ये 10 जो ऑब्जेक्टिव है ना बच्चे, ये आप लोगों के एग्जाम में बड़े ही महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि सीधे नंबर मिलते हैं यहाँ से। जिसने गलत कर दिया वो सीधे नंबर कट गए। किसी को 5 क्वेश्चन ही करे उसने और 5 सही कर दिए, ठीक है, तो 5 ही नंबर मिल रहा है उसको, समझ रहे हैं। लेकिन पूरे 10 सही कर दिए तो आप लोग देखो ना टॉपर बन जाओगे। यहाँ लिखने करने का कंसेप्ट नहीं है, यहाँ सीधे नंबर मिलते हैं। जहाँ सीधे नंबर मिलते हैं ना वहाँ ऊपर चले जाते हैं व्यक्ति। चलिए आगे बात करें, अब अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या आ रहा है, 10 मई अठारह सत्तावन में सैनिकों ने खुला विद्रोह कहाँ किया? ठीक है, चलो 10 मई अठारह सत्तावन में सैनिकों ने खुला विद्रोह कहाँ किया था? ठीक है, ये अठारह सत्तावन की क्रांति की बात हो रही बच्चे, क्योंकि 10 मई अठारह सत्तावन को ही प्रारंभ हुई थी। तो कहाँ से हुई थी, खुला विद्रोह कहाँ से किया था बच्चे? ये चार ऑप्शन है, कानपुर, बैरकपुर, मेरठ या बहरमपुर। फटाफट कमेंट करो और इसका सही उत्तर दो बच्चों। ठीक है, कमेंट करो प्यारे बच्चों और इसका क्या दो आप लोग। चलिए वेरी गुड, वेरी गुड बच्चों, वेरी गुड बच्चों। इसका सही उत्तर क्या होगा ना बच्चों, इसका सही उत्तर हम लोगों को देखने को मिलेगा मेरठ। मेरठ से ही अठारह सत्तावन की क्रांति की शुरुआत हुई थी 10 मई से। वैसे एक घटना बताऊं बच्चों आप लोगों को, 10 मई अठारह सत्तावन को ही मेरठ के सैनिकों ने प्लानिंग की थी दिन में कि हम लोगों को क्रांति को, इस क्रांति को या इस विद्रोह को 31 मई से क्या करना है, प्रारंभ करना है। कब से प्रारंभ करना है? 31 मई अठारह सत्तावन। ये तारीख डिसाइड की गई थी बच्चे, 31 मई। ठीक है, यहीं पर उन्होंने रोटी, किसको बच्चे, रोटी और कमल, ठीक है, और रोटी और कमल को क्या बनाया था बच्चे, प्रतीक बनाया था। क्या बनाया था? रोटी और कमल को प्रतीक बनाया था। कब? इस 10 मई अठारह सौ सत्तावन को। ठीक है, दिन में प्लानिंग की कि हम एक रोटी को क्या बनाएंगे, एक सारी रियासतों के अंदर भेजेंगे, एक रियासत से दूसरी रियासत के बीच में जाएगी। जो रोटी लौटा देगा चपाती वो हमारे साथ नहीं है, जो एक्सेप्ट कर लेगा वो हमारे साथ है। ये यहाँ पर बात हुई। कमल हम लोग एक दूसरे के बीच में सर्कुलेट करेंगे, भेजेंगे, जो कमल वापस कर देगा वो मतलब हमारे साथ में नहीं है। इस प्रकार इन्होंने रोटी और कमल को क्या किया बच्चे, प्रतीक बनाया। तारीख डिसाइड की यहाँ पर 31 मई अठारह सत्तावन को खुला विद्रोह करने की। ठीक है, लेकिन ये डिसाइड हुई थी कि शाम को ये कुछ सैनिक जब मेरठ के बाजार में शाम को अपने रोजमर्रा की चीजें खरीदने गए तो बाजार में कुछ महिलाओं ने इन्हें ऐसा प्रेरित किया कि 10 मई से ही इस क्रांति की हम लोगों को शुरुआत होती हुई दिखाई देती है। क्या हुआ 10 मई की शाम को बच्चे, तो देखने को मिलता है कि ये जो कुछ सैनिक मेरठ के बाजार में शाम को कुछ आटा खरीद रहे थे, कोई क्या खरीद रहा था, कोई क्या खरीद रहा था।
तो बच्चों कुछ महिलाएं आती हैं इन सैनिकों के पास और इनके मुंह पे चूड़ियां फेंक देती हैं, इनके ऊपर चूड़ियां फेंक देती हैं कि तुम लोग डूब मरना चाहिए तुम लोगों को। तुम देखा आप लोगों ने कितना अपमानित किया गया उन सैनिकों को, ठीक है, मंगल पांडे को फांसी पे चढ़ा दिया गया, ये हुआ वो हुआ। तो इन महिलाओं ने 10 मई को ही इन सैनिकों को मोटिवेट कर दिया। अब ये सैनिक इतने ज्यादा मोटिवेट हो गए बच्चे कि जो इन्होंने दिन में प्लानिंग की थी कि हम लोगों को विद्रोह की शुरुआत करनी है 10 मई से, ठीक है, कब से शुरुआत करनी है, ठीक है, तो एक 10 मई को प्लानिंग कर रहे थे कि 31 मई से हम लोगों को इसकी क्या करना है, शुरुआत करना है। लेकिन इन महिलाओं ने इतना प्रेरित कर दिया कि ये उसी शाम को ये अंग्रेजों के बंगले जला देते हैं। क्या करते हैं बच्चे, बंगले जला देते हैं, अंग्रेजों को मारने करने सारी चीजें करने लग जाते हैं मेरठ के अंदर। और यहीं से निकलते हैं दिल्ली के लिए, बहादुर शाह जफर से मिलते हैं, ठीक है। 12 से 13 तारीख को हम लोगों को देखने को मिलता है कि इन्होंने बहादुर शाह जफर को अपना नेतृत्वकर्ता मान लिया, कहा कि आपकी अगुवाई में ही इस विद्रोह की क्या होना चाहिए, शुरुआत होना चाहिए। तो ये विद्रोह हम लोगों को 10 मई से ही देखने को मिल जाता है। कहां से बच्चे, तो मेरठ से हम लोगों को ये देखने को मिलता है। समझ में आया इतना? चलिए आगे बढ़ते हैं, चलो आगे बढ़ते हैं बच्चे, अगला क्वेश्चन लें। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या आ रहा है, बंगाल में इस्तमरारी बंदोबस्त का प्रारंभ किसने किया था? बंगाल में इस्तमरारी बंदोबस्त, इसे ही स्थायी बंदोबस्त का प्रारंभ किसने किया था? ठीक है, इस्तमरारी बंदोबस्त को ही स्थायी बंदोबस्त कहा जाता है, परमानेंट सेटलमेंट। ठीक है, चार ऑप्शन है बच्चों, ठीक है, कॉर्नवालिस, वेलेजली, डलहौजी या हेस्टिंग। फटाफट कमेंट करो बच्चों और इसका सही उत्तर दो। कमेंट करो और इसका क्या देना है आप लोगों को, सही उत्तर देना है। चलिए फटाफट उत्तर दो बच्चों। चलो बच्चों जल्दी से, चलो बच्चों बात करें हम लोग इसका सही उत्तर क्या होगा बच्चे, तो इसका सही उत्तर देखने को मिलेगा हम लोगों को कॉर्नवालिस। कौन देखने को मिलेगा बच्चे? कॉर्नवालिस की बात करें, कॉर्नवालिस ने स्थायी बंदोबस्त परमानेंट सेटलमेंट की शुरुआत की थी। कब की थी? तो 1793।
कब शुरुआत की थी बच्चे? 1793 को बंगाल में इस्तमरारी बंदोबस्त, ठीक है, इसी को क्या कहा जाता है बच्चे? ठीक है, स्थायी बंदोबस्त कहा जाता है। इसकी क्या की गई थी? शुरुआत की गई थी। वेरी गुड, सबके कमेंट बहुत बढ़िया है बच्चे, ठीक है, बहुत बढ़िया बच्चों। चलिए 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 चलो आगे बढ़ते हैं बच्चों। तो ये हम लोगों के बच्चों 10 बहुविकल्पीय प्रश्न थे। ये क्या थे बच्चे? हम लोगों के 10 बहुविकल्पीय प्रश्न थे। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे, अब हम लोगों के अति लघुत्तरीय आएंगे, ठीक है, ठीक है, क्या देखने को मिलता है बच्चे हम लोगों को? चलो तो बच्चों बात करें हम लोग अति लघुत्तरीय में, खंड बा आ रहा है बच्चे, अति लघुत्तरीय आ रहे हैं आप लोगों के लिए, ठीक है, अति लघुत्तरीय है। प्रत्येक प्रश्न का उत्तर आप लोगों को अधिकतम 25 शब्दों में, ठीक है, 25 शब्द नहीं बच्चे, ये आप लोगों के 50 शब्द हो चुके हैं, ठीक है, 50 शब्दों में आप लोगों को क्या देना है, मैं पहले भी बता चुका हूं आप लोगों को कि अति लघुत्तरीय 50 शब्दों में आप लोगों को क्या करना है, लिखना है। चलिए बात करें बच्चे हम लोग, पहला क्वेश्चन आ रहा है आपके बीच में, पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या आ रहा है बच्चे? उत्तर वैदिक कालीन धर्म की दो विशेषताओं का वर्णन कीजिए। उत्तर वैदिक कालीन कहाँ के धर्म के बारे में बात करना है बच्चे? उत्तर वैदिक काल। आप सब जानते हो कि बच्चे जो वैदिक सभ्यता थी ना, जो वैदिक सभ्यता है, ठीक है, ये हम लोग बात करें वैदिक कालीन, वैदिक काल दो भागों में बटा बच्चे, पूर्व वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। और कौन सा है बच्चे? उत्तर वैदिक काल। ये दो भागों में बटा है, ठीक है। तो हम लोगों को उत्तर वैदिक कालीन धर्म की विशेषता बतानी है। क्या बतानी है बच्चे, और कितनी बतानी है? दो, क्योंकि हम लोग क्या लिख रहे हैं बच्चे, हम लोग अति लघुत्तरीय लिख रहे हैं। अति लघुत्तरीय का जो आंसर है वो मिनिमम, ठीक है, आप लोगों को 50 शब्दों में देना, और आप लोग कम, इससे कम ज्यादा 10 शब्द कम कर सकते हो, 10 शब्द बढ़ा सकते हो, ठीक है। चलिए बताएं जल्दी से, कमेंट कर सकता है कोई, बताओ जल्दी से। चलिए फटाफट कमेंट करो और इसका सही उत्तर दो, बताओ जल्दी से, फिर मैं समझा देता हूं आप लोगों को। चलो बच्चों बिल्कुल आप लोग लिखें जल्दी से, फिर आगे बढ़ता हूं मैं। बच्चों इसका सही उत्तर की बात करें ना हम लोग, अब यहाँ सही उत्तर नहीं, अब सुनना आप लोग, थोड़ा सा मैं फटाफट अंदाज में चलूंगा, अब मैं ज़्यादा बोलूंगा, आप जितना आप लोगों ने बोलना था वो सब बहुविकल्पी में बोल लिए आप लोग। अब मेरी आप लोग बातें सुनेंगे, क्या करेंगे, देखो मेरे को जितना सुनोगे ना उतना फायदा मिलेगा बच्चों आप लोगों को एग्जाम के अंदर। कहाँ फायदा मिलेगा आप लोगों को एग्जाम के अंदर? बड़ा फायदा आप लोगों को मिलने वाला है, क्योंकि वहां हमारे पास क्या होना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा विचार होना चाहिए उस टॉपिक के ऊपर लिखने को। रट के आप लोग कितना याद करोगे, समझ रहे ना, रटने पाँच पाँच छः छः पेज भरना है, कब तक पेज भरोगे, हमारे पास हिंट होना चाहिए लिखने की, ठीक है। तो चलिए काम करते हैं बच्चे हम लोग इस पर। बात करें हम लोग उत्तर वैदिक कालीन धर्म की विशेषता। अब यही आप लोगों से एग्जाम में ऐसा भी पूछ सकता है, ठीक है, यह उत्तर वैदिक कालीन ना पूछ के पूर्व वैदिक कालीन धर्म की दो विशेषता, तो मैं दोनों यहां पर बता देता हूं। मैं क्या करता हूं बच्चे, दोनों के बारे में बता देता हूं। देख, ठीक है, पूर्व वैदिक कालीन धर्म की दो विशेषताएं या इधर की उत्तर वैदिक काल की। देखो पूर्व वैदिक काल के धर्म की विशेषता क्या थी बच्चे, यहाँ पर पूरा यहाँ के जो लोग थे ना, धार्मिक रूप से लौकिक जीवन जीते थे। कैसा जीवन जीते थे बच्चे? तो ये लौकिक जीवन जीते थे। कैसा जीते थे बच्चे? लौकिक। और उत्तर वैदिक काल में जो धार्मिक जीवन हुआ था बच्चे, वो अलौकिक हम लोगों को देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है बच्चे? हम लोगों को अलौकिक जीवन देखने को मिलता है। तो अलौकिक और लौकिक क्या है बच्चे, ये आप लोगों को बताऊं ना तो सुनना। अलौकिक और लौकिक, लौकिक उसे कहा जाता है बच्चे जहां पर दुनिया में आप दुनिया में ही सक्सेस प्राप्ति करने के जो मार्ग मांगते हो ना, उसे कहा जाता है अलौकिक। अभी आप लोगों को समझ में नहीं आया होगा क्या होता है अलौकिक, सुनना फिर से क्या बोल रहा हूं मैं कि लौकिक और अलौकिक क्या है, ठीक है। क्या बात हो रही है हम लोगों की, देखो पूर्व वैदिक काल का धार्मिक जीवन कैसा है, लौकिक है, और उत्तर वैदिक काल का धार्मिक जीवन कैसा है, अलौकिक है। तो इन दोनों में अंतर क्या है, तो देखो ना, पूर्व पूर्व वैदिक काल के जो लोग थे वो अलौकिक सॉरी लौकिक पूजा पद्धति को अपनाते थे, जिसका अर्थ होता है बच्चे कि जो जहां पर दुनिया में ही सक्सेस प्राप्त करने की जो चीजें मांगी जाती है भगवान या देवता या भगवान से, ठीक है, उसे कहा जाता है लौकिक। देखो क्या मांगा जाता है कि हे ईश्वर हमारे यहां पर एक लड़का दे दे, पुत्र की प्राप्ति हो, ठीक है, हे ईश्वर मुझे फोन दिला दे, मुझे गाड़ी दिला दे, ठीक है, मुझे एग्जाम निकला दे, मैं यूपी बोर्ड की एग्जाम क्रैक कर जाऊं, मैं आगे चलकर फलाने कॉलेज में चला जाऊं, सीयूटी की एग्जाम निकाल लूं, ये कर लूं। जब भगवान से आप दुनिया में ही सक्सेस मांगते हो ना, ठीक है, ऐसी पूजा पद्धति हमेशा क्या कहलाती बच्चे, लौकिक। तो यहाँ पूर्व वैदिक काल के जो लोग थे ना बच्चे, ठीक है, भगवान तो थे, इनके देवता थे ना, इंद्र अग्नि वरुण इनके देवता थे, और भी थे रुद्र सोम पृथ्वी, ठीक है, सूर्य, इस काल के देवता थे कई सारे। तो इनसे क्या मांगते थे, ये मांगते थे बच्चे दुनिया में सक्सेस, हमें पुत्र की प्राप्ति हो जाए, हमारे पशुधन में वृद्धि हो, अनाज में वृद्धि हो, ऐसी इनकी पूजा पद्धति थी। लेकिन यहां अलौकिक हो गए ये लोग, यहां क्या हो गए आगे चलकर ये अलौकिक पूजा पद्धति उत्तर वैदिक काल में। तो अलौकिक का मतलब क्या होता है, अलौकिक का अर्थ होता है कि जहां आप ईश्वर से मिलने मिलाने की बात करते हैं। कैसे मिलने मिलाने की, कि ए ईश्वर तेरे चरणों में स्थान देना, ठीक है, हमें मोक्ष देना, हमें स्वर्ग देना। जब हम लोग ये बातें करते हैं ना कि हमें तेरे पास रखना, ठीक है, हमें खूब अच्छी अच्छी चीजें वहां पर फैसिलिटी देना, ठीक है, वहां पर, तो जब ईश्वर से वहां मिलने मिलाने की बात होती है, ये सारी चीजें आती हैं अलौकिक में।
समझ में आया? अलौकिक और लौकिक। देखो हमारे घर में हमारे जो मम्मी पापा होते हैं यार, हमारे दादा दादी या नाना नानी जो होते हैं ना, ठीक है, आप लोग नहीं करते अलौकिक, आप तो लौकिक ही हो, लेकिन हमारे घर में एक वर्ग ऐसा होता है जो अलौकिक होता है। कैसा होता है? जो उम्र दराज लोग होते हैं, वो भी एक समय में लौकिक थे, वो दुनिया में सक्सेस मांगते थे, लेकिन अब वो कैसे हो चुके हैं? अलौकिक हो चुके हैं, क्योंकि उनको दिख रहा है ना स्वर्ग, कि अब दुनिया में तो कुछ बचा ही नहीं उनके लिए जीवन में। अब वो क्या मांग रहे हैं? स्वर्ग, जन्नत, नर्क। दिखता है उनको कि नर्क वो बहुत पीटेगा, तो उससे बचने के लिए उसको मनाते हैं राम हे कृष्णा, दिन भर माला, ठीक है। कोई मुसलमान है तो वो अल्लाह अल्लाह कर रहा है, जन्नत दे देना, स्वर्ग दे देना, समझ रहे ना। तो जहां भगवान से मिलने मिलाने की बात होती है, जन्नत और स्वर्ग मोक्ष की बात होती है, उस पूजा पद्धति को कहा जाता है अलौकिक पूजा पद्धति। और बात करें कि जहां लौकिक की बात होती है वहां दुनिया में ही सक्सेस प्राप्ति की बात होती है। जैसे हमें एग्जाम निकला दे हमारी, ठीक है, हमें सक्सेस दिलवा दे फलाने फलाने में, हमें मोबाइल दिलवा दे, ऑडी दिलवा दे, ये कर दे वो कर दे। जब दुनिया में हम सक्सेस की बात करते हैं या कोई प्राप्ति के लिए भगवान को हम याद करते हैं, ऐसी पूजा पद्धति जो कहलाती है वो लौकिक कहलाती है। समझ में आया बच्चों? तो ये हम लोगों ने पहली एक एक विशेषता डिस्कस की है। ये पहली एक एक विशेषताएं बच्चे किसकी? तो इधर पूर्व वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल की, ये आप लोग लिख सकते हो। यहाँ क्या लिख सकते हो? पूर्व वैदिक काल की लिखने को आ जाए दो विशेषताओं, तो यहाँ के जो यहाँ के पूजा पद्धति लौकिक जीवन पर आधारित थी। कैसी पद्धति देखने को मिलेगी बच्चे? लौकिक जीवन पर आधारित। और यहाँ कैसा लिख दोगे? अलौकिक। फिर यहाँ के देवता लिख दो। सेकंड पॉइंट क्या लिखोगे? पूर्व वैदिक काल के प्रमुख देवता। तो प्रमुख देवता ये दूसरी विशेषता हो जाएगी, इंद्र, अग्नि, वरुण, सोम, पृथ्वी, ठीक है, सूर्य, रुद्र, सब लिख सकते हो आप लोग, सावित्री लिख सकते हो, ठीक है। उत्तर वैदिक काल की दूसरी विशेषता क्या होगी? यहाँ के प्रमुख देवता कौन होंगे बच्चे? तो यहाँ के प्रमुख देवता हम लोगों को ब्रह्मा, विष्णु, महेश, कौन देखने को मिलेंगे? तो यहाँ के देवता ये लिख दो आप। यहाँ विशेषता में क्या लिखोगे? यहाँ यज्ञ यज्ञ होते थे, लेकिन यहाँ का धार्मिक जीवन यज्ञ प्रधान नहीं था। लेकिन यहाँ का धार्मिक जीवन यज्ञ प्रधान हो चुका था, मोक्ष की अवधारणा आ चुकी थी। मोक्ष, यहाँ मोक्ष था लेकिन यहाँ मोक्ष नहीं था। समझ रहे हैं आप लोग? मोक्ष, स्वर्ग और नर्क की यहाँ पर बात हुई थी उत्तर वैदिक काल में, ठीक है। तो ये सब विशेषताएं इसकी, ठीक है, उत्तर वैदिक काल की और पूर्व वैदिक काल की, ये आप लोगों को विशेषताएं देखने को मिलती है। इतना समझ में आया? बोलो जल्दी से कि हाँ समझ में आ चुका है सर। चलिए आगे बढ़ूं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़े बच्चे। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन है अभिलेख से आप क्या समझते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है बच्चे कि अभिलेख से आप लोग क्या समझते हैं, ठीक है। अभिलेख कोई कमेंट करके बता सकता है कि हम ये समझते हैं अभिलेख से? जल्दी से कमेंट करो।
चलो बताओ जल्दी से, कोई जानता है कि अभिलेख से क्या अभिप्राय है या अभिलेख से आप क्या समझते हैं? जल्दी कमेंट करके बताओ बच्चों। चलिए बिल्कुल कमेंट आ रहे हैं। चलिए मैं बता देता हूं बच्चों अभिलेख, बच्चों जो अभिलेख होते हैं ना, देखो सबसे पहले आप लोगों को समझा दूं अच्छे से अभिलेख, ठीक है। अभिलेख देखो एक टर्म होती है, कौन सी टर्म होती है इधर देखना आप लोग ध्यान से। एक टर्म होती है ये अभी, अभी का इधर ये बोलते हो ना कि मुझे अभी लाकर दे, ठीक है, मुझे अभी आना है, समझ रहे? अभी का मतलब क्या होता है? अभी मतलब तुरंत, समझ रहे ना, अभी अभी, ठीक है, अभी मतलब होता है बिल्कुल अभी। ये अभी होता, इस अभी का मतलब देखो मात्रा चेंज हो जाए, ये भी अभी है, इस अभी का मतलब होता है पहले, ठीक है। यहां आप लोग देखोगे काम होने की प्रक्रिया है और ये पहले मतलब हो चुका है, ठीक है, इस अभी का मतलब होता है। तो अभी, इस अभी का मतलब क्या होता है बच्चे? पहले, ठीक है। तो सुनना, इसका मैं संधि विच्छेद कर दूं, अभी ये समझाने के लिए बोल रहा हूं बच्चे सिर्फ, है मैं हिंदी नहीं पढ़ा रहा आप लोगों को, ठीक है। अभी लेख, अभी मतलब क्या होता है बच्चे? पहले, ठीक है। अभी मतलब क्या होता है? पहले प्लस लेख, पहले के लेख क्या कहलाते हैं? अभिलेख कहलाते हैं। समझ में आया क्या बोला मैंने? पहले के लेख क्या कहलाते हैं बच्चे? तो अभिलेख हम लोगों को देखने को मिलते हैं, ठीक है। क्या देखने को मिलते हैं? पहले के लेख को ही क्या कहा जाता है? तो अभिलेख कहा जाता है। अब सुनना, अभिलेख किस फॉर्म में हम लोगों को देखने को मिलते हैं बच्चे? तो अभिलेख हम लोगों को क्या बताना, आप क्या समझते हैं अभिलेख से? तो अभिलेख जो आप लोग देखते हो, तो बच्चों अभिलेख आप लोग तीन कैटेगरी में देखते हो। कितने कैटेगरी में देखते हो? तो अभिलेख कितनी कैटेगरी में, दो सेकंड रुक जाना आप लोग, मैं इसको रब कर दूं बच्चे, ठीक है। अभिलेख आप लोग कितनी कैटेगरी में देखते हो बच्चे? तो आप लोग तीन कैटेगरी में देखते हो। कितनी कैटेगरी है इसकी? तो तीन में आप लोग देखोगे इसे।
ठीक है, तीन अभिलेख तीन कैटेगरी में देखोगे आप लोग, एक शिलालेख होते हैं, ठीक है, एक शिलालेख होते हैं बच्चे, ठीक है, एक स्तंभ लेख होते हैं, ठीक है, एक स्तंभ लेख होते हैं और एक आप लोगों को देखने को मिलेंगे गुहा लेख। ठीक है, तीन फॉर्म में आप लोगों को लेख देखने को मिलते हैं। ठीक है, शिलालेख मतलब पत्थरों पे, ठीक है, पत्थरों पे जो लेख लिखवाए जाएंगे शिलाओं के ऊपर, ठीक है, स्तंभ मतलब पिल्लर पर, किसके ऊपर बच्चे, पिल्लर के ऊपर, और गुहा मतलब गुफा के अंदर, गुफा खुदवाई जाएगी उसके अंदर क्या लिखवाए जाएंगे, लेख लिखे जाएंगे। ठीक है, ये अभिलेखों के तीन प्रकार आप लोगों को सामान्यतः देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो अभिलेख जो शासकों ने जो अभिलेख लिखवाए, ठीक है, तो अभिलेख क्यों लिखवाए होंगे, ये भी एक प्रश्न है हम लोगों के सामने। क्या अशोक जैसे शासक जो रहे उन्होंने अपनी बातों को अभिलेखों के माध्यम से ही प्रस्तुत क्यों किया, उन्होंने किताबें क्यों नहीं छपवाई, किताबों में तो बातें लिखवा सकते थे बच्चों। आगे तक जो उनकी बातें थीं, ठीक है, जैसे अशोक का धम्म हुआ, अशोक के प्रशासन संबंधी जो जानकारी थी, आगे तक भी मतलब वर्तमान तक भी उन बातों की प्रासंगिकता बनी रहे। ठीक है, किताबों में प्रासंगिकता नहीं बनी होती बच्चे, किताबों में कंटेंट चेंज हो जाता है आसानी से। इन अभिलेखों में कोई छेड़छाड़ ना कर सके, उसकी प्रासंगिकता बनी रहे। इसीलिए हम लोगों को देखने को मिलता है कि अशोक जैसे शासक, कनिष्क जैसे शासक, इससे पहले ईरानी जो शासक रहे जिन्होंने बहिस्तून, नक्शे रुस्तम, ठीक है, जैसे अभिलेख लिखवाए, अशोक ने भी कई सारे 40 से अधिक अभिलेख लिखवाए। ठीक है, कनिष्क, हम लोगों को और भी जैसे कि हम लोग बात करें रुद्रदमन जैसे लोग, हर्षवर्धन जैसे लोग जो अभिलेख लिखवा के गए, इन लोगों ने अपने अभिलेख किस पे लिखवाए तो पत्थरों पे देखने को मिलेंगे। कुमार गुप्त जैसे लोग देखने को मिलेंगे। ठीक है, पत्थरों के ऊपर स्तंभ बना के गुहाएं बनवा कर इन्होंने क्या लिखवाए अपने अभिलेख। तो एक पत्थरनुमा आकृति होती है या फिर हम लोगों को देखने को मिलती है कि एक स्तंभ ले लेते हैं या फिर एक गुहा के अंदर और उसी पर अपने राज्य आदेशों को या अपने मन की बातों को, ठीक है, कि आगे तक भी ये प्रासंगिक हो, इसीलिए ये जो शासक होते थे क्या लिखवाते थे बच्चे, अभिलेखों का निर्माण या लिखवाते थे। समझ में आया? ये थे अभिलेख। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है बच्चे? अगला क्वेश्चन आ रहा है, अलवार और नयनार के विषय में आप क्या जानते हैं? ठीक है, आप क्या जानते हैं ये बताना है। ठीक है, अलवार और नयनार के विषय में आप क्या जानते हैं? ठीक है, आप क्या जानते हैं? ठीक है, पीछे भी यही क्वेश्चन था, आप क्या समझते हैं या आप क्या जानते हैं। ठीक है, यही आप लोगों को लिखना है। ठीक है, चलिए बताओ जरा, थोड़ा सा बताने का प्रयास करोगे आप लोग, क्या आप क्या जानते हैं इससे?
चलिए बच्चों बात करें हम लोग कि अलवार एवं नयनार के विषय में आप क्या जानते हैं। ठीक है, अलवार एवं नयनार के विषय में आप क्या जानते हैं? तो बच्चों सबसे पहले आप लोग बता दूं कि अलवार और नयनार को ही भारत में श्रेय दिया जाता है भक्ति आंदोलन की शुरुआत का। किसका श्रेय दिया जाता है बच्चे? यही आप लोग बताना है कि आप उनके बारे में क्या जानते हो। तो उसमें आप लोगों को क्या लिखना है कि अलवार और नयनारों के द्वारा, ठीक है, छठवीं से सातवीं सदी के बीच में, ठीक है, भक्ति आंदोलन की क्या की गई थी बच्चे? शुरुआत की गई थी। ठीक है, भक्ति आंदोलन की इनके द्वारा क्या की गई बच्चे? शुरुआत की गई है। क्या की गई बच्चे इनके द्वारा? शुरुआत हम लोगों को देखने को मिलेगी। कब की गई थी? तो छठवीं व सातवीं सदी के आसपास हम लोगों को इनके द्वारा शुरुआत करते हुए दिखाई देंगे। कहाँ से बच्चे? तो पल्लव वंश के समय से, पल्लव वंश के समय से, द्रविड़ प्रदेश से। कहाँ से? तो द्रविड़ प्रदेश से हम लोगों को ये शुरुआत करते हुए दिखाई देंगे। कहाँ शुरुआत करते हुए दिखाई देंगे बच्चे? तो द्रविड़ प्रदेश से ये हम लोगों को शुरुआत करते हुए दिखाई देते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़े अब हम लोग। अब भक्ति आंदोलन में ये शुरुआत कर रहे हैं ना, कौन बच्चे? अलवार और नयनार। तो आप लोग देखोगे ना अलवार, ठीक है, किसकी बात करो? अलवार। ठीक है बच्चे, अलवारों की बात करो, नयनारों की बात करें, ठीक है, अलवार और नयनार। ठीक है, अलवार कैसे संत थे बच्चे? तो ये विष्णु संत थे। कैसे संत थे बच्चे? तो ये विष्णु संत थे। और नयनार कैसे संत थे बच्चे? तो ये शिव संत थे। ठीक है, शिव संत थे। ठीक है, अलवारों की संख्या कितनी थी बच्चे? बारह थी। ठीक है, और नयनारों की संख्या कितनी थी बच्चे? तिरसठ थी। ठीक है, भक्ति के माध्यम से ही इन्होंने अपना आराध्य देवता, भक्ति का मतलब क्या होता है पहले तो ये बता दूं आपको। भक्ति का मतलब होता है कि जो भी एक विशेष जो देवता जिसमें आप अपनी आस्था रखते हैं, जैसे अलवार विष्णु जी में रखते थे, एक मूर्ति विशेष में उनको मानकर, ठीक है, गीतों के माध्यम से या काव्यों के माध्यम से उसको प्रसन्न करने की या उनकी भक्ति करने की व्यवस्था को ही भक्ति कहा जाता है। क्या कहा जाता है? उसे ही भक्ति कहा जाता है। इनके द्वारा यही कहा गया, ठीक है, अलवारों के द्वारा। अलवार कितने संत थे बच्चे? बारह। और इन बारह संतों ने विष्णु को समर्पित करके जो भी गीत गाए या जो भी काव्य पढ़े उसके संग्रह को दिव्य प्रबंधनम कहा जाता है। क्या कहा जाता है बच्चे? दिव्य प्रबंधनम कहा जाता है। ऐसे ही अलवार संत थे तिरसठ, इन्होंने शिव जी को समर्पित करके जितने भी गीत गाए, ठीक है, भक्ति की, उसके संग्रह को क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है देवारम। क्या कहा जाता है बच्चे? तो देवारम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? देवारम, ठीक है, कहा जाता है। चलो इतना समझ में आया आप लोगों को? यही सारी चीजें आप लोगों को लिखना। आप तो यही जानते हो ना, आप क्या जानते हो, तो आप यही तो जानते हो कि भक्ति आंदोलन की शुरुआत की छठवीं शताब्दी बीसी में पल्लव, द्रविड़ और अलवार इतने थे, नयनार इतने थे, बस इतना लिख दिया, आपका काम बन गया। ठीक है, अति लघु ये वाला कंप्लीट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन लो बच्चे, चलो अगला क्वेश्चन आ रहा है आपके बीच में। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन क्या है, काकोरी कांड कब और कहाँ हुआ? क्या बताना है आप लोगों को अगले लग, अति लघु उत्तरी में बच्चे, अगले अति लघु उत्तरी में बताना काकोरी कांड कब और कहाँ हुआ। ठीक है, इतना आप लोगों को इसमें बताना है, काकोरी कांड कब और कहाँ हुआ। चलो फटाफट कमेंट करो, उत्तर दो इसका बच्चों। चलो बताएं जल्दी से, वेरी गुड। चलो बच्चों बात करें हम लोग काकोरी कांड कब और कहाँ हुआ। बच्चों काकोरी, सबसे पहले बता दूं आप लोगों को, काकोरी नामक जगह पड़ती है लखनऊ में। कहाँ पड़ती है बच्चे? लखनऊ में। ठीक है, क्या कांड था बच्चे काकोरी कांड? इस लखनऊ के अंदर ही बच्चे एक जगह पड़ती है, ठीक है, सॉरी लखनऊ में नहीं, ठीक है, सहारनपुर से लखनऊ, से लखनऊ एक ट्रेन थी बच्चे जिसका एट डाउन, ठीक है, एट डाउन ट्रेन थी। कौन सी ट्रेन थी बच्चे? Eight down train. ये ट्रेन जा रही थी, कहां जा रही थी बच्चे? तो आप लोग इस ट्रेन को देखोगे ना तो सहारनपुर से लखनऊ, ठीक है, और काकोरी नामक जगह पड़ती थी, कहां पर? लखनऊ में। ठीक है, अब काकोरी के अंदर ये कांड देखने को मिल जाता है। कांड क्यों कहा गया? क्योंकि कांड ही हुआ है ये। ठीक है, कैसे? तो कुछ क्रांतिकारी, क्रांतिकारियों, अलग क्रांतिकारी रहे, कौन कौन? अशफाकुल्ला खां, राम प्रसाद बिस्मिल, चंद्रशेखर आजाद, सचिंद्र सान्याल, ठीक है, राजेंद्र लाहिड़ी जैसे लोगों ने प्लानिंग की कि हम लोग राम प्रसाद बिस्मिल के नेतृत्व में, अशफाकुल्ला के नेतृत्व में हम दस लोग, ठीक है, कब? नौ अगस्त को। कब बचे? नौ अगस्त को। नौ अगस्त 9 अगस्त 1925 को, ठीक है, एक ट्रेन थी, ठीक है, ये सहारनपुर से लखनऊ एट डाउन ट्रेन, इसके अंदर इनको खबर लगी कि खजाना आ रहा है इसमें। क्या आ रहा है इसमें? खजाना, खूब सारा खजाना है, इस खजाने को लूटना है, क्योंकि क्रांतिकारियों के पास फंडिंग की बड़ी कमी रही बच्चों, ठीक है। अब वो भारतीयों से तो चुरा नहीं सकते थे, ठीक है, क्योंकि देश के प्रति समर्पित थे। जो भारत को लूट रहे थे अंग्रेज, उन्हीं से लूट सकते थे, वो सही भी था, ठीक है, नैतिकता में था। तो इन लोगों ने प्लानिंग की कि क्यों ना अंग्रेजों के खजाना जो कि काकोरी, जो कि सहारनपुर से लखनऊ जो ट्रेन आ रही है एट डाउन ट्रेन, इसमें जो रखा है उसको लूट लिया जाए। इन्होंने प्लानिंग की 10 लोगों की अगुवाई में जाएंगे, राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खां, राजेंद्र लाहिड़ी, सचिन सान्याल, चंद्रशेखर आजाद जैसे लोग हम लोगों को जाते हुए दिखाई देंगे। अब ये गए लोग, ठीक है, खजाना लूटने। इनको लगा था खूब सारा खजाना होगा यहाँ पर, लेकिन खजाना में इन्होंने सिर्फ 8,000 ही ये पा पाए थे, इतने पैसे था ही नहीं। इनको जो जानकारी, जो भी सोर्स मिला था, ठीक है, वो इनका थोड़ा सा गलत निकल गया। मात्र 8,000 रुपये ये यहाँ से लूट पाए थे। कितने मिले इनको और 8,000 में क्या होगा, ठीक है। वैसे 8,000 उस समय के लिए बहुत हैं, लेकिन बहुत इतने नहीं थे कि वो सफिशिएंट हो, ठीक है। तो काकोरी कांड किया इन लोगों ने, ठीक है। फिर कई सारे लोग गिरफ्तार भी हुए, कई को आजीवन कारावास हुआ, 4 से चौदह, 14 तक का आजीवन कारावास, कई को फिर आगे चल के फांसी पे भी चढ़ाया गया इसका, इस काकोरी कांड के कारण, ठीक है। तो आप लोगों से क्या पूछा गया बच्चे, काकोरी कांड कब और कहाँ हुआ था, ठीक है। कब काकोरी कांड कब हुआ, तो इसका उत्तर क्या होगा, 9 अगस्त 1925 में। कहाँ हुआ, तो ये काकोरी मतलब लखनऊ के अंदर हुआ था। कहाँ हुआ था बच्चे, बस इतना ही आप लोगों को क्या लिखना है, इसका उत्तर यहाँ पर लिखना है। क्या लिखना है बच्चे आप लोगों को, इसका इतना ही उत्तर यहाँ पर लिखना है। चलिए आगे बढ़ो बच्चे, आगे बढ़ता हूँ। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आ रहा है, खानकाह से आप क्या समझते हैं, ठीक है। खानकाह से आप क्या समझते हैं, ये भी आप लोगों को, ठीक है, 30 से 50 शब्दों के बीच में लिखना है, ठीक है। फटाफट कमेंट करो कि खानकाह क्या है, ठीक है। खानकाह बता दो, खानकाह किसका निवास स्थान है, ऐसा बता दो आप लोग मुझे। चलिए चलिए बच्चे मैं बता देता हूं आप लोगों को खानकाह से आप क्या समझते हैं, क्या बताएं आप लोग, खानकाह से आप क्या समझते हैं। ठीक है, इसी पे अब हम लोग बात करते हैं बच्चों। खानकाह क्या है पहले तो बता दूं, ये तम सूफियों से जुड़ी है। किससे जुड़ी है बच्चे? सूफियों से। जहां सूफी अपना निवास स्थान बनाते थे, जहां वो अपने अनुयायियों से मिलते थे, ठीक है, उसी को क्या कहा जाता है तो खानकाह कहा जाता है। यही लाइन आप लोगों को यहाँ पर लिखना है। क्या करना है बच्चे आप लोगों को, क्या कहा मैंने कि ये टर्म सूफियों से संबंधित है, आप लोगों को ऐसे लिखना है, खानकाह सूफियों से संबंधित है। खानकाहों के अंदर जो सूफी होते थे, जो पीर होते थे, अपना निवास स्थान बनाते थे, वहीं पर अपने वो अनुयायियों को संबोधित करते थे, ठीक है, अपने पीरों को रख, अपने मुरीदों को रखते थे वहां पर, ठीक है। मुरीद मतलब होता है शिष्य, ठीक है बच्चे, समझ में आया। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या आ रहा है, अब आप लोगों के खंड गा जाएगा। अब आप लोगों को क्या जाएगा बच्चे, खंड गा जाएगा, ठीक है। खंड गा में हम लोग बात करें, अब आप लोगों के आ रहे हैं अति लघु, लघु सॉरी लघु त्रि प्रश्न आ रहे हैं। अब कौन से प्रश्न आ रहे हैं, लघु त्रि प्रश्न आ रहे हैं बच्चे, ठीक है। और ये आप लोगों को सौ शब्दों में लिखना है। कितने शब्दों में लिखना है बच्चे, आप लोगों को सौ शब्दों में लिखना है, ठीक है। सौ शब्दों में आप लोगों को लघुत्तरीय लिखना है। चलिए, तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता की प्रमुख विशेषताओं का क्या कीजिए, वर्णन कीजिए। पहला क्या क्वेश्चन है बच्चे, हड़प्पा सभ्यता की प्रमुख विशेषताओं का क्या कीजिए, वर्णन कीजिए। <coughs> बताओ फटाफट से कमेंट करके कि हड़प्पा सभ्यता की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं। कमेंट करो और फटाफट से बताओ कि हड़प्पा सभ्यता की विशेषताएं क्या है बच्चों, हड़प्पा सभ्यता की विशेषताएं क्या हैं। ठीक है बच्चे, फटाफट कमेंट करो और बताओ फटाफट से आप लोग कि क्या है हड़प्पा सभ्यता की प्रमुख विशेषताओं का क्या कीजिए, वर्णन कीजिए। हड़प्पा सभ्यता की की प्रमुख विशेषताओं का क्या कीजिए, वर्णन कीजिए। चलिए, तो बच्चे बात करें हम लोग हड़प्पा सभ्यता की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। बच्चों इसमें मैं बताऊं आप लोगों को उत्तर सुनना आप लोग हैं, अब आप लोग कितना टाइप करेंगे मैं बता देता हूं आप लोगों को। सिंधु घाटी सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता की जो विशेषताएं हैं, सिंधु घाटी की सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता को हम लोग जो पढ़ते हैं ना, क्यों पढ़ते हैं, उसकी पहली विशेषता नगर नियोजन। आप लोगों को भी इसमें क्या लिखना चाहिए, नगर नियोजन। ठीक है बच्चे, क्या लिखना चाहिए आप लोगों को, नगर नियोजन पे लिखना चाहिए। किस पे लिखना चाहिए, नगर नियोजन। सिंधु घाटी सभ्यता के नगर नियोजन किस प्रकार से नगर नियोजन था, तो इसमें आप लोगों को लिखना चाहिए, जो शब्द होना चाहिए आप लोगों को बच्चे, सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे प्रमुख विशेषता उसका नगर नियोजन था। ठीक है, नगर नियोजन में, नगर नियोजन में ठीक है, हम लोगों को सिंधु घाटी सभ्यता का नगर नियोजन दो दुर्गों पे देखने को मिलेगा, दो टीलों पर देखने को मिलेगा, दो प्राचीरों में देखने को मिलेगा। ठीक है, पश्चिमी टीला, पूर्वी टीला, यहाँ पर समकोण प्रकार की सड़कें हम लोगों को देखने को मिलेगी। यहाँ पर आप लोगों को उत्तम जल निकासी की व्यवस्था देखने को मिलेगी। इसके अतिरिक्त आप लोग लिख सकते हो कि यहाँ कुएं, स्नानागार, इसके बाद रसोई घर आप लोगों को देखने को मिलेगा। उसके साथ साथ आप लोगों को यहाँ स्वच्छ सड़कों का निर्माण देखने को मिलेगा आप लोगों को। उसके साथ में यहाँ रोशनी की व्यवस्था देखने को मिलेगी। ठीक है, तो कई सारी चीज़ें यहाँ का नगर नियोजन में आप लोगों को देखने को मिलेगी। मैपिंग भी कर सकते हो आप लोग, मैप बना सकते हो यहाँ के नगर नियोजन के ऊपर। ठीक है, दूसरी चीज, दूसरी चीज क्या लिख सकते हो आप लोग, तो सार्वजनिक स्नानागार लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो बच्चे, सार्वजनिक स्नानागार। ठीक है, सोशल जो बाथरूम मिला है, ठीक है, उसके ऊपर आप लोग ये लिख सकते हो, ये अगली विशेषता है इसकी। सार्वजनिक स्नानागार के ऊपर क्या कर सकते हो बच्चों, आप लोग लिख सकते हो। सार्वजनिक स्नानागार के ऊपर भी आप लोग क्या कर सकते हो बच्चों, यहाँ पर लिख सकते हो। चलिए आगे बढ़े बच्चों, और क्या लिख सकते हो आप लोग, तीसरा पॉइंट क्या लिख सकते हो, यहाँ की लिपि पे लिख सकते हो। किस पे लिख सकते हो बच्चे, लिपि। सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि भाव चित्रात्मक है, ये भी इसकी विशेषता है। ठीक है, ये भी आप लोग लिख सकते हो। लिपि अब तक कितनी लिपि संबंधित अक्षर मिल चुके हैं, कौन कौन से मूल चिन्ह हैं, ठीक है, ये सब आप लोगों को बताना होगा। फिर अगली विशेषता क्या है बच्चे, मोहरे। ठीक है, मोहरों पे आप लोग लिख सकते हो। ठीक है, मोहरों पे लिख सकते हो। पांचवी विशेषता क्या होगी, मनके हैं, मनके पे लिख सकते हो आप लोग। इसके बाद छठवीं विशेषता क्या होगी, तो इस पे आप यहाँ पे लिख सकते हो, माप तोल पे लिख सकते हो, माप तोल का मिलना यहाँ से, ठीक है, बाट वाट सब पे लिख सकते हो। सातवां क्या हो सकता है बच्चे यहाँ पर, तो सातवां हो सकता है यहाँ पर कांसे की मूर्ति। ठीक है, कांसे की नर्तकी की मूर्ति। ठीक है, कांसे की नर्तकी की मूर्ति। इस पे आप लोग ढेर सारी बता सकता हूँ मैं आप लोगों को, कितने पॉइंट बता सकता हूँ, तो ढेर सारे, समझ रहे हैं आप लोग। चलिए आगे बढ़े, चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इतने पॉइंट पे आप लोगों को आपका आंसर कंप्लीट करना है, आंसर देना है सौ शब्दों में। कितने में देना है बच्चे, सौ शब्दों में। और सब में आप लोग एक एक दो दो लाइन भी लिख देते हो तो आपको बहुत अच्छे नंबर मिलेंगे। क्या मिलेंगे बच्चे आप लोगों को, बहुत अच्छे नंबर यहाँ पर मिलने वाले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, जैन धर्म की शिक्षाओं का संक्षेप में लिखिए। क्या लिखना बच्चे, जैन धर्म की शिक्षाओं को संक्षेप में लिखिए। ठीक है, चलिए फटाफट से कोई कमेंट करना चाहेगा जैन धर्म की शिक्षाओं पर? ठीक है, फटाफट कमेंट कर दो एक दो आप लोग। जैन धर्म की प्रमुख शिक्षाओं का क्या कीजिए, वर्णन कीजिए। जैन धर्म की शिक्षाओं का संक्षेप में, संक्षेप में लिखिए।
चलो बच्चों, जैन धर्म की शिक्षाओं टीचिंग की बात करें हम लोग, ठीक है, जैन धर्म की, तो सबसे पहले तो मैं आप लोग बता दूं क्या क्या लिख सकते हो बच्चों इसमें आप लोग, ठीक है। इसमें त्रिरत्न लिख सकते हो आप लोग, क्या लिख सकते हो आप लोग, त्रिरत्न लिख सकते हो, ठीक है। इसमें आप लोग पंच महाव्रत लिख सकते हो, दूसरा पॉइंट, ठीक है, पंच पंच महाव्रत लिख सकते हो, ठीक है बच्चे, पंच महाव्रत लिख सकते हो। तीसरा क्या लिखते हो बच्चे आप लोग, पंच अनुव्रत लिख सकते हो, ठीक है, पंच अनुव्रत लिख सकते हो आप लोग, ठीक है। और क्या लिख सकते हो बच्चों आप लोग, तो इसमें सप्त भंगिनय सिद्धांत लिख सकते हो, सप्त सप्त भंगिनय भंगिनय सिद्धांत लिख सकते हो बच्चे आप लोग, सप्त भंगिनय सिद्धांत लिख सकते हो, ठीक है, सप्त भंगिनय सिद्धांत आप लोग यहाँ पर क्या कर सकते हो, लिख सकते हो। और क्या कर सकते हो बच्चों आप लोग, इनकी जो थ्योरी है शिक्षा को लेकर, जैसे ये अनिश्वरवादी आप लोगों को देख, आ अनिश्वर अनिश्वरवादी आप लोगों को देखने को मिलेंगे, ठीक है। अनिश्वरवादी पे लिख सकते हो, भगवान में विश्वास नहीं था किसका, या आत्मा को, ठीक है, आत्मा का इन पे हम लोगों को विश्वास देखने को मिलेगा, तो ये लिख सकते हो आप लोग, ठीक है। आप लोगों को इनका आत्मा में विश्वास, लेकिन ईश्वर को नहीं मानते थे जैन धर्म में। महावीर स्वामी की बात करें हम लोग तो इतनी है, सब पे तीन तीन चार चार लाइन लिख देना, त्रिरत्न पे लिख देना कि जैन धर्म में मोक्ष प्राप्ति के लिए त्रिरत्न दिए गए, ठीक है, जिसमें सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन, सम्यक आचरण आता था, ठीक है। पंच महाव्रत, पंच महाव्रत जैन भिक्षुओं के लिए बनाए गए थे। किसके लिए बनाए गए थे? जैन भिक्षुओं के लिए बनाए गए थे, और इसमें कठोरता से पालन करने की बात की गई थी, और इनकी संख्या कितनी है, पांच है। कितनी बच्चे? तो पांच हम लोगों को देखने को मिलती है, ठीक है। इसके बाद पंच अनुव्रत देखने को मिलते हैं। इसके बाद क्या देखने को मिलते हैं बच्चे हम लोगों को, पंच अनुव्रत। पंच अनुव्रत जैन धर्म के गृहस्थ लोगों के लिए हैं। किसके लिए हैं बच्चे? जैन धर्म के गृहस्थ लोगों के लिए हम लोगों को देखने को मिलते हैं, और इसमें उदारता बरती गई है, और इनकी संख्या कितनी है, पांच है, सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य, ठीक है। चलो बस इनमें बेसिक सा अंतर यह है इन दोनों में कि ये भिक्षुओं के लिए और ये जैन धर्म के गृहस्थ लोगों के लिए है, ठीक है। बाकी वो है वही पांच चीज, सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं।
चलो सप्तभंगी न्याय सिद्धांत ये भी आप लोग लिख देना इसमें। चलो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है किताबुल हिंद पर एक लेख लिखिए। किस पर लेख लिखना है बच्चे आप लोगों को? किताबुल हिंद। किताबुल हिंद में आप लोगों को बताना पड़ेगा बच्चे यहाँ पर कि किताबुल हिंद जो है ना, ये किताबुल हिंद किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है अल बरूनी के द्वारा। किसके द्वारा लिखी गई बच्चे? अल बरूनी के द्वारा किताबुल हिंद नामक ग्रंथ लिखा गया है। ठीक है, किताबुल हिंद में ही अल बरूनी के द्वारा संपूर्ण भारत का चित्रण किया गया है, संपूर्ण भारत की जानकारी दी गई है, चाहे वो सामाजिक हो, चाहे वो धार्मिक हो, चाहे वो राजनीतिक हो, चाहे वो आर्थिक हो। जैसे उदाहरण ले लूँ मैं सामाजिक की, सामाजिक में इनके द्वारा वर्ण व्यवस्था पे कहा गया। ठीक है, इनके द्वारा वर्ण व्यवस्था पे ये कहते हैं कि ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य, वैश्यों की तीनों वर्णों में स्थिति अच्छी थी, लेकिन शूद्रों की स्थिति काफ़ी निम्न थी। ठीक है, ये कहते हैं भारतीय समाज के बारे में कि जो ब्राह्मण होते थे या जो भारतीय होते थे, ये अपना ज्ञान दूसरों को देने में बड़ा संकोच करते थे और वो आसानी से अपना ज्ञान किसी दूसरे को नहीं देते थे। ठीक है, किताबुल हिंद के अंदर ऐसा यहाँ पर ये चीज़ कह रहे हैं। ठीक है, राजनीतिक की बात कर रहे हैं ये कि भारत की जो राजनीति थी, ठीक है, उसमें राजनीतिक एकता के अंदर हम लोगों को कमी देखने को मिलती है, ऐसा किसने कहा? तो किताबुल हिंद की जो रचना कर रहे हैं कौन? तो अल बरूनी। ठीक है, अल बरूनी ने ये बात की है। ठीक है, किसने कहा? तो ये अल बरूनी ने कहा। तो सारा ये विवरण आप लोग यहाँ पर लिख सकते हो इस प्रकार से। ठीक है, राजनीतिक हुआ, धार्मिक है, ठीक है, जो आर्थिक है, ये सारी जानकारी किताबुल हिंद के द्वारा में अल बरूनी के द्वारा क्या की गई बच्चे, यहाँ पर दी गई है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या आ रहा है? विजयनगर साम्राज्य के जल संसाधन क्यों विकसित किए गए थे, कारण लिखिए। ठीक है, विजयनगर साम्राज्य के जल संसाधन क्यों विकसित किए गए थे? ठीक है, क्या बताना है आप लोगों को, विजयनगर साम्राज्य के जल संसाधन क्यों विकसित किए गए थे, कारण लिखिए। तो बच्चे क्यों विकसित किए गए थे, इसका सीधा सा कारण है कि जो विजयनगर साम्राज्य था बच्चे, वो एक शुष्क क्षेत्र में पड़ता था। ठीक है, कैसा क्षेत्र था? शुष्क सूखा क्षेत्र था, और वहां प्रकृति ने, ठीक है, नेचुरल रिसोर्सेज दे रखे थे पानी के, बस उनको करना क्या था, सिर्फ उसको इकट्ठा करना था। और इसी को विजयनगर के शासकों ने किया, जैसे कमलापुरम जलाशय का निर्माण किया, इसके अतिरिक्त नहर कुंड करके एक तालाब का निर्माण करवाया गया विजयनगर शासकों के द्वारा, और तुंगभद्रा जो आ रही है पहाड़ियों से निकल के, जो कृष्णा आ रही थी निक-, निकल के, इसके पानी को उनके अंदर क्या किया गया, स्टोर करके रखा गया था। ठीक है बच्चे, और उसी पानी से लोगों की जो रोजमर्रा की जो जल आपूर्ति थी कमलापुरम से और नहर कुंड से, ठीक है, क्या की जाती थी, आपूर्ति की जाती थी। किसानों को सिंचाई के लिए यहाँ से क्या किया जाता था, जल उपलब्ध कराया जाता था। तो जल संसाधन क्यों विकसित किए गए थे, इसका कारण सिर्फ यही है।
ठीक है, कि विजयनगर साम्राज्य का क्या होना बच्चे, एक शुष्क क्षेत्र में पड़ जाना, ठीक है, पानी की वहाँ कमी देखने को मिलेगी जमीन के अंदर, तो प्रकृति ने इनको क्या दिया, नेचुरल रिसोर्सेज दिए, नदियाँ दी, ठीक है, इन पहाड़ियों से कई सारी जो जलों की धाराएं आ रही थी, इसको सिर्फ इन्होंने क्या किया, कलेक्ट किया, तो इन्होंने क्या बनाए, तालाब, जैसे कमलापुरम बनाया, नहर कुंड जैसे इनके द्वारा तालाब बनाए गए और उस पानी को स्टोर किया गया और जनता को क्या किया बच्चे, इन लोगों ने सप्लाई किया। ठीक है बच्चे, ये आप लोगों को इसके अंदर क्या लिखना है, विजयनगर साम्राज्य के जल संसाधन क्यों विकसित किए गए थे, इसके अंदर इसका उत्तर आप लोगों को लिखना है। चलिए अगला क्वेश्चन लो बच्चे, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या आ रहा है बच्चे आप लोगों के बीच में, मनसबदारी प्रथा पर टिप्पणी लिखिए। अगला क्वेश्चन क्या आ रहा है, मनसबदारी प्रथा पर क्या कीजिए, टिप्पणी कीजिए। चलो बात करते हैं बच्चे इस पे भी कि मनसबदारी, जो मनसबदारी प्रथा है ये क्या थी। तो सुनना बच्चों, मनसबदारी प्रथा की बात करें हम लोग, इसकी शुरुआत किसने की, कि क्या बात करें बच्चे हम लोग कि इसकी शुरुआत किसके द्वारा की गई। सुनना, तो शुरुआत किसके द्वारा की गई बच्चे बताएं आप लोगों को, इसकी शुरुआत की गई थी अकबर के द्वारा। किसके द्वारा शुरुआत की गई थी बच्चे, अकबर के द्वारा। और कब, अपने शासन के, अपने, अपने शासन के बच्चे, अपने शासन के ग्यारहवें वर्ष में। कब की थी बच्चे, अपने शासन के ग्यारहवें वर्ष में अकबर ने किसकी शुरुआत की थी, तो मनसबदारी प्रथा की शुरुआत की थी। कब कर रहे हैं बच्चे, अपने शासन के ग्यारहवें वर्ष में। ठीक है, यह अकबर ने इसकी शुरुआत की है। अब बात करें जो ग्यारहवां वर्ष है, तो शासन, अकबर का शासन कब आया था बच्चे, तो पंद्रह सौ छप्पन में। ठीक है, तो मतलब हम लोग इसको मान लें, ठीक है, फिफ्टीन सिक्सटी सेवन में अकबर ने क्या की होगी, मनसबदारी प्रथा की क्या की होगी, शुरुआत की होगी। अब क्या है मनसबदारी प्रथा, ठीक है, इसको हम लोगों को समझना बड़ा जरूरी है। देखो बच्चों, अकबर बड़ा चालू टाइप का व्यक्ति था। क्या था अकबर, बड़ा ही चालू टाइप का व्यक्ति था। उसने दिमाग लगाया, क्या दिमाग लगाया कि मैं दो लोगों को अलग अलग वेतन देता हूं। कितने लोगों को, दो, एक प्रशासनिक अधिकारियों को अलग और जमींदारों को अलग। ठीक है, प्रशासनिक अधिकारी अलग और जमींदारों को अलग अलग पैसा। क्यों ना मैं एक ऐसी व्यवस्था बनाऊं कि एक ही व्यक्ति से मैं ये दोनों काम लूं, वो मेरा प्रशासनिक अधिकारी भी हो और वही हमारा टैक्स वसूल के भी लाए, जमींदार का भी काम करे। तो अकबर ने क्या कहा पता है बच्चे, अकबर ने कहा मनसबदारी व्यवस्था में, किसमें, मनसबदारी व्यवस्था में, कि अब हर व्यक्ति अब एक गवर्नमेंट ऑफिसर होगा। क्या होगा, क्या होगा एक बच्चे, एक गवर्नमेंट ऑफिसर होगा, एक सरकारी अधिकारी होगा। सरकारी, हर व्यक्ति जो मुगल प्रशासन में है, चाहे वो जमींदार है चाहे वो प्रशासनिक अधिकारी, एक सरकारी। अकबर ने इसमें कहा कि भैया मैं एक उस एक सरकारी अधिकारी को, उस एक सरकारी अधिकारी को क्या दूंगा मैं, क्या दूंगा? एक मनसब दूंगा। मनसब का मतलब होता है बच्चे पद, ठीक है, पद या ओहदा या पोस्ट, समझ रहे हैं? मनसब का अर्थ उसने क्या कहा सबसे पहले मनसबदारी में कि एक सरकारी अधिकारी होगा। पहले तो उसने दोनों को एक कर दिया कि एक सरकारी अधिकारी होगा, चाहे वो जमींदार हो चाहे वो कौन हो, प्रशासनिक अधिकारी हो। उसने कहा कि एक सरकारी अधिकारी होगा, दोनों अलग अलग नहीं, और उनमें मैं क्या दूंगा, एक एक मनसब दूंगा। मनसब क्या है बच्चे? एक पोस्ट है, ठीक है। और मनसब के इस पद में दो कैटेगरी होंगी। कितनी कैटेगरी होंगी? दो कैटेगरी, एक जात की और एक सवार की, ठीक है। इस मनसब क्या कहा उसने, फिर से सुनना, एक सरकारी अधिकारी किया, सबसे पहले तो उसने गवर्नमेंट ऑफिसर कर दिया कि आप सब क्या हो, आप गवर्नमेंट ऑफिसर हो, ठीक है। फिर उसने कहा गवर्नमेंट, सभी गवर्नमेंट ऑफिसर को एक एक पद दिया जाएगा, एक एक मनसब दिया जाएगा। इसके अंदर का दो श्रेणियां बनाई इसने। कितनी श्रेणियां बनाई बच्चे? दो श्रेणी बना दी। कौन कौन सी? एक जात की और एक सवार की। एक कौन सी जात? जात क्या थी बच्चे? तो ये पैदल सैनिकों की संख्या थी, पैदल सैनिक। जात क्या थी बच्चे? पैदल सैनिकों की संख्या थी। सवार क्या थी बच्चे? तो ये घुड़सवार, घुड़सवार सैनिकों की या घुड़सवार सैनिकों की संख्या थी, ठीक है। अब देखो अकबर क्या कह रहा है कि जात और सवार दो श्रेणियां होगी इस मनसब के अंदर, इस पद के अंदर। मैं आप लोगों को जात भी दूंगा और सवार भी दूंगा। क्या दूंगा? जात मतलब पैदल सैनिक भी दूंगा और मैं घुड़सवार सैनिक भी दूंगा, ठीक है। क्या दूंगा मैं? घुड़सवार भी दूंगा, और सीधी बात है दोनों प्रकार के सैनिक आपको मनसब में दिए जाएंगे, ठीक है। इसने कहा, अब क्या कहा इसने मनसब से कि मैं, मेरी इच्छा हुई तो मैं किसी को दस भी दे सकता हूं। मैं क्या दे सकता हूं? किसी को दस का मनसब भी दे सकता हूं। दस का मनसब मतलब दस पैदल सैनिक, ठीक है, और दस सवार सैनिक, ठीक है। दस से लेकर, दस से लेकर अकबर ने, दस से लेकर अकबर ने दस हजार तक, कितने बच्चे? दस हजार तक के लोगों को मनसब दिए थे। दस से लेकर दस, किसी को ये दे दिया ना दस का मनसब, दस का मनसब मतलब उसके पास जात कितने होंगे बच्चे? दस पैदल सैनिक होंगे और दस ही उसके पास क्या होंगे? सवार होंगे, घुड़सवार सैनिक। इतना समझ में आया? ये अकबर ने यहां पर इतनी बात की। अब सुनना, और उसने फिर क्या कहा बताए कि मैं जो वेतन दूंगा ना, वेतन, मैं वेतन किस आधार पर दूंगा? तो मैं वेतन दूंगा जात की संख्या के आधार पर, ठीक है। एक उदाहरण मान लो, जो भी जिसके पास, किसी के पास दस जात है तो उसी के हिसाब से उसका पेमेंट कैलकुलेट किया जाएगा और उसको वेतन मिलेगा, समझ रहे हैं, जात के आधार पर। ऐसा सवार के आधार पर अकबर ने कहा कि इसके आधार पर घोड़े तो तुम जितने चाहो उतने रख लो, लेकिन मुझसे पैसे मत मांगना, समझ रहे हैं। तो वो ये कहना चाह रहा है कि कभी भी जात से अधिक नहीं होना चाहिए सवार, समझ रहे हैं, घोड़ों की संख्या ज्यादा नहीं होना चाहिए, ज्यादा रखोगे तो खुद आपके जेब से पैसे भरना, मैं नहीं दूंगा। मैं तो सिर्फ जात के आधार पे ही क्या दूंगा आप लोगों को, पैसे दूंगा। कितना चालू है सुनना आप, इसकी चालू, इसका चालूपन का अकबर के अब आप लोगों को पता चलेगा। क्या बोल रहा है अकबर कि जात के आधार पे मैं वेतन दूंगा, जात के आधार पे वेतन। और उसने क्या कहा, मैं वेतन नगद नहीं दूंगा। क्या कह रहा है कि मैं वेतन नगद नहीं दूंगा भैया, नगद मेरे पास पैसे नगद नहीं है। वेतन दूंगा किस आधार पे, जात के आधार पे वेतन दूंगा, और कैसा दूंगा, नगद नहीं दूंगा। तो किस फॉर्म में दूंगा, तो मैं भूमि का टुकड़ा दूंगा, जमीन दूंगा। मैं क्या देगा अकबर, तो भूमि, जमीन का टुकड़ा। क्या दूंगा, जमीन दूंगा, जमीन, जमीन, भूमि। और उस भूमि पे से तुम्हें टैक्स कलेक्शन करके भी लाना है। कितना चालू है, भूमि पे से देखो वेतन कैसे देगा, भूमि, और भूमि पे से टैक्स कलेक्शन करके लाना है, और तुम्हारा जो खर्चा है वो काट लेना और बाकी का बचा हुआ सरकारी खजाने में जमा कर देना। कुछ समझ में आ रहा है कितना चालू व्यक्ति था जो पहले अकबर दो अलग अलग अधिकारियों काम कर रहे थे, एक सिर्फ पूरा मिलिट्री सिस्टम देख रहा था और एक पूरी जमींदारी, इन दोनों को अकबर को अलग अलग पे करना पड़ रहा था। अकबर ने कहा ऐसा होना ही नहीं चाहिए, अलग अलग पेमेंट क्यों दूं मैं, मैं तो एक को पेमेंट दूंगा। और एक ही को पेमेंट पे दो काम करा लिए अकबर ने, एक से टैक्स वसूल भी करवा ले रहा है उसी पैसे में, और उसी से वो क्या करवा ले रहा है, उस क्षेत्र की सुरक्षा भी करवा ले रहा है। मिलिट्री सैन्य कार्य भी उसी को दे दिए और कर वसूलने के अधिकार भी उसी मनसब को दे दिए। कितनी चालुकता है मनसबदारी, अच्छे समझ में आ गई होगी बच्चे आप लोगों को कि क्या थी अकबर की मनसबदारी व्यवस्था। ठीक है, और मैंने क्या कहा, अकबर ने किसने से लेकर कितने तक के मनसब दिए, दस से लेकर दस हजार तक मनसबदारी व्यवस्था के अंदर। समझ में आ गया, ये अकबर की मनसबदारी प्रथा थी। इसके तहत उसने सब जितने भी अधिकारी थे उनको एक गवर्नमेंट ऑफिसर मान लिया, उनको एक मनसब दिया। उस मनसब में उसने दो श्रेणियां बना दी, जात और सवार की। फिर उसने कहा कि मैं वेतन जात से दूंगा। ठीक है, क्यों कहा था, क्योंकि तुम घुड़सवार सैनिकों की संख्या बढ़ाओगे और खर्चा मुझसे मांगोगे तो ऐसा थोड़ी होगा, मैं तो इनके आधार पर दूंगा। ठीक है, जितने ये होंगे इतने ही, समझ रहे हैं ना, मिलने तो आप लोग घोड़े घोड़े बढ़ाते जाओ, ऐसा नहीं होगा। उसने फिर क्या कहा, मैं वेतन नगद नहीं दूंगा, मेरे पास वेतन नगद है ही नहीं, मैं जमीन के टुकड़े दूंगा बड़े बड़े, तुम वहां से टैक्स वसूलना, भू राजस्व वसूल के लाना, और अपना जो खर्चा है अपना जो खर्चा वो काट लेना और बाकी का फिर कहां जमा कर देना। तो जो अलग अलग काम थे अकबर ने एक ही से करा लिए। कितना चालू है बंदा, इसीलिए तो अकबर को ग्रेट कहा गया। उसकी जो पॉलिसीज थी, ठीक है, वो अकबर की बड़ी तगड़ी थी। अभी देखो दहसाला बंदोबस्त पढ़ाऊंगा अभी आगे चलकर आप लोगों को, कहीं ना कहीं क्वेश्चन आएगा मॉडल पेपर में, अभी नहीं तो अगले मॉडल पेपर में, समझ रहे हैं। वो भी बड़ी तगड़ी व्यवस्था थी, ठीक है। तो भूमि, तो ये दोनों को एक कर दिया, समझ गए होंगे। अब बात करूं मनसबदारी व्यवस्था में ही मनसबदारों की कुछ विशेषताएं थी बच्चों। मनसबदारों का पद हस्तांतरित था, ना कि वंशानुगत था बच्चे। इनका काम क्या होता था, तो इनका काम होता था जो घोड़े हैं या सैनिक हैं इनका हुलिया बनाना, ठीक है, राजस्व का कलेक्शन करना, ठीक है, ये सब इनकी क्या है विशेषताएं, ये आप लोग आसानी से समझ पा भी गए होंगे, ठीक है बच्चे। तो ये मनसबदारी प्रथा पर क्या थी, एक हम लोगों की टिप्पणी थी। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चे, समझ में आ गया ना अच्छे से, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, अठारह सत्तावन के विद्रोह के कारणों की विवेचना कीजिए। क्या करना बच्चे, अठारह सत्तावन के विद्रोह के कारणों की आप लोगों को विवेचना करना है, ठीक है। अठारह सत्तावन के विद्रोह के कारणों की विवेचना करना है। चलिए फटाफट कमेंट करो, बताओ जल्दी से अठारह सत्तावन के विद्रोह के कारणों को आप लोग। चलिए बच्चे बात करें बच्चों अठारह सत्तावन के विद्रोह के कारणों की क्या कीजिए, विवेचना कीजिए। अब सुनना, अठारह सत्तावन की जो क्रांति थी ना बच्चे, इसके हम लोगों को एक कारण ना देखने को मिलते हैं, अनेक कारण हम लोगों को देखने को मिलते हैं। चाहे उसका वो तात्कालिक कारण हो, तात्कालिक कारण तो सिर्फ हम लोगों को एक चिंगारी की तरह, जैसे हम लोग आग, एक लकड़ी के अंदर आग लगाने के लिए एक वो चाहिए होता ना हम लोगों को असला, वो काम किया तात्कालिक कारण है। लेकिन क्रांति के सारे गुण पहले से ही विद्यमान थे, अंग्रेजों के प्रति खूब जनता के अंदर रोष था, ठीक है। उसी में बात करें क्या क्या कारण रहे इसके, तो बच्चे सामाजिक कारण थे, ठीक है, सामाजिक कारण थे, सामाजिक कारण थे, सैन्य कारण थे बच्चे, क्या थे, सैन्य कारण थे, सैन्य कारण थे, आर्थिक कारण थे बच्चे, आर्थिक, ठीक है, आर्थिक कारण थे, राजनीतिक कारण थे, क्या थे बच्चे, राजनीतिक कारण। तमाम ऐसे कारण देखने को मिलेंगे, सब पे आप लोगों को थोड़ा थोड़ा लिखना है। तात्कालिक कारण क्या था बताए, चर्बी वाले कारतूस था, चर्बी वाले कारतूस आप लोगों को अठारह सत्तावन की क्रांति का प्रमुख कारण देखने को मिलेगा, ठीक है। ये तो बात थी तात्कालिक कारण की, मैंने अभी बताया आप लोगों को, ये सिर्फ आग लगाने का काम किया इस तात्कालिक कारण ने, क्रांति को बढ़ाने का काम किया।
लेकिन मैंने एक लाइन और भी कही कि क्रांति के होने के कई कारण पहले से ही विद्यमान थे अठारह सत्तावन में। क्या किया था अंग्रेजों ने ऐसा भारतीय समाज, भारतीय राजनीति, भारतीय सैन्य और भारतीय अर्थव्यवस्था में, आइए जानते हैं। चलिए तो बात करें हम लोग सामाजिक कारण। ठीक है, सामाजिक कारण की बात करें, सामाजिक कारण क्या थे? तो बच्चों अंग्रेजों ने सती प्रथा का अंत किया था और यह भारतीयों को रास नहीं आया था कि अंग्रेजों ने हमारी प्रथा के साथ छेड़छाड़, ठीक है, एक दूसरे धर्म का व्यक्ति दूसरे धर्म के व्यक्ति में हस्तक्षेप करे, सती प्रथा का उन्मूलन कर दिया। कई लोग सहमत हुए थे, ऐसा नहीं था, लेकिन कई सारे लोग तो गुस्से में बैठे थे कि अरे यार इन्होंने खत्म ही कर दी व्यवस्था, सती प्रथा। तो सती प्रथा का समाप्त होना अंग्रेजों के खिलाफ खूब जनता के अंदर रोष था। दूसरी चीज, बाल विवाह प्रतिबंधित कर दिया। क्या कर दिया बच्चे? बाल विवाह प्रतिबंधित। लोग इसको भी लेकर जनता जो थी वो काफी गुस्से में थी। क्या थी बच्चे? इनको लेकर जनता गुस्से में थी, इस चीज को लेकर भी, ठीक है, बाल विवाह को लेकर। तीसरी चीज, विधवा विवाह, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम लेकर आ गए। विधवा का विवाह होने लगा, विधवा का विवाह करने लगे अंग्रेज। ये भी जनता झेलेगी क्या? चलो तुमने सती तक छोड़ा था, लेकिन अब तो तुम विधवाओं का घोर अनर्थ कर दिया, विधवा का विवाह। ये मैं नहीं बोल रहा हूं, कौन बोल रहा है ये? तो ये यहां पर हम लोगों को देखने को मिलता है अंग्रेज। ठीक है, चलो सती प्रथा, बाल विवाह, ठीक है, नरबलि प्रथा पे नरबलि, कई सारी चीजों पे अंग्रेज क्या लगा चुके थे? प्रतिबंध लगा चुके थे, समाज धर्म के अंदर हस्तक्षेप कर चुके थे। ठीक है, अब बस लोगों को एक मौका चाहिए था कि एक मौका मिल जाए सही और सब साथ में आ जाएं। ठीक है, और वही काम किया तात्कालिक कारण चर्बी वाले कारतूस ने। सैन्य कारण क्या थे? सैन्य कारण ये थे, सैनिकों के अंदर असंतोष था। क्या कारण थे? तो ठीक है, ऊंचे ऊंचे पद, ऊंचे, ठीक है, ऊंचे ऊंचे पद किसको दिए जाते थे? यूरोपीय सैनिकों को दिए जाते थे। और इन्हें कौन से पद दिए जाते थे? निम्नतम पद दिए जाते थे। ठीक है, ये भी, ये भी सीधी बात है, ऊंचे पदों पर इनको बिठाया नहीं जाता था, इस कारण भी। इसके बाद हम लोग बात करें, इनको उनके मुकाबले में वेतन कम मिलता था। क्या मिलता था? वेतन की भी समस्या थी। ठीक है, वेतन कम मिलता था, इससे भी ये जनता में क्या थे? आक्रोशित थे। ठीक है, सैनिक अंग्रेजों के प्रति। आर्थिक कारण क्या थे? तो भारत में अंग्रेज लूट कर रहे थे। क्या कर रहे थे बच्चे? भारत गरीबी, बेरोजगारी, ठीक है, महंगाई के दलदल में फंसता जा रहा था, अकाल में हम लोग पड़ते जा रहे थे। तो इन आर्थिक कारण भी हम लोगों को देखने को मिलेंगे। राजनीतिक कारण की बात करें तो राजनीतिक कारण क्या थे? तो दो, दो चीजें, एक लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि, सहायक संधि, और दूसरी चीज थी हड़प नीति।
ठीक है, इससे जो राजा रजवाड़े थे, जैसे सहायक संधि, ठीक है, सहायक संधि से सारे मराठों को अंग्रेजों ने अपने अधीन कर लिया था वेलेजली ने। इसके अतिरिक्त तो और भी कई सारी जो क्षेत्र है, जैसे हम लोग बात कर लें हैदराबाद, ठीक है, अवध, ये सब भी सहायक संधि को स्वीकार कर चुके थे। तो ये सब भी कहीं ना कहीं भरे पड़े थे, ठीक है। ऐसी हालत थी आगे चलकर हड़प नीति की। हड़प नीति के तहत लॉर्ड डलहौजी ने उन क्षेत्रों को हड़प लिया जिनका वास्तविक उत्तराधिकारी नहीं था। गोद निषेध प्रथा का अंत कर दिया, जैसे झांसी हुई, ठीक है, कानपुर हुआ, ठीक है। इसके बाद हम लोग बात करें कि जो ग्वालियर था इस वाले क्षेत्र में, तो कई जगह आप लोगों को देखने को मिलेगा कि हड़प नीति का प्रयोग। तो राजनीति भी जो रियासतें थी ये भी असंतुष्ट थी, इनको भी सिर्फ मौका चाहिए था एक लड़ने का। और इन सारे लोगों को, चाहे वो सैनिक हो, चाहे वो समाज के लोग हों, नागरिक हों, सामान्य नागरिक, चाहे वो राजनीति हो, ठीक है, इन सबको लड़ने का मौका दिया किसने? तात्कालिक कारण, मतलब चर्बी वाले कारतूस ने। किसने बच्चे? चर्बी वाले कारतूस हम लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे, कारतूस, ठीक है। यहाँ पर क्या होती हुई दिखाई देगी हम लोगों को? लड़ाई होती हुई दिखाई देगी। और अठारह सत्तावन की क्रांति हुई, अंग्रेजों को सबसे बड़ा झटका देके गई तीन साल, ठीक है। अंग्रेजों को अपनी, ठीक है, अपनी राजनीति के अंदर क्या करना पड़ा? परिवर्तन करना पड़ा इसके बाद बच्चों, ठीक है। चलो आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन लेते हैं। इतना ही आप लोगों को लिखना है इसमें। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आ रहा है बच्चे दीर्घ उत्तरीय। अब कैसे प्रश्न आ रहे हैं बच्चे आप लोगों के? दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आ रहे हैं, तीन प्रश्न आने वाले हैं, दीर्घ उत्तरीय आएंगे आप लोगों के। पहला क्वेश्चन आ रहा है बच्चे हड़प्पा सभ्यता, ठीक है, हड़प्पा सभ्यता के पतन के कारण बताइए। क्या बताना है बच्चे आप लोगों को? हड़प्पा सभ्यता के पतन के कारणों का उल्लेख कीजिए। क्या हड़प्पा सभ्यता के पतन के कारण क्या क्या रहे? ठीक है, चलिए हड़प्पा सभ्यता के पतन के कारणों का उल्लेख कीजिए बच्चों। तो क्या क्या कारण देखने को मिलते हैं बच्चे? कारण एक एक करके हम लोग चर्चा करें। पहला है आर्यों का आक्रमण, ठीक है, क्या है बच्चे? पहला आर्यों का आक्रमण, ठीक है, आर्यों का आक्रमण से सिंधु घाटी सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता का पतन हुआ, ऐसा मानना चार लोगों का है। कितने लोगों का मानना है बच्चे? चार लोगों का। गार्डन चाइल्ड, मेके, स्टुअर्ट पिगट और मार्टिमर व्हीलर। ये चार लोग ऐसे लोग हैं बच्चे जो ये कहते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता का जो अंत हुआ वो किसके द्वारा हुआ, तो ये हम लोगों को देखने को मिलता है तो इन आर्यों के कारण, ठीक है। विदेशी लोग हैं, विदेशी बात कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। ये जो मार्टिमर व्हीलर है वो यहाँ पर कहते भी हैं कि जो इंद्र है, इंद्र परिस्थिति सच जानने पर इंद्र ही या पुरंदर ही दोषी ठहरता है किसको? सिंधु घाटी सभ्यता के पतन को लेकर। पुरंदर कौन है? तो इंद्र को ही ऋग्वेद के अंदर पुरंदर कहा गया। पुरंदर मतलब दुर्गों को तोड़ने वाला, ठीक है। तो आर्यों के आक्रमण से सिंधु घाटी सभ्यता का क्या हुआ? पतन हुआ। इसको लेकर यही चार लोग एविडेंस भी देते हैं, पुरातात्विक साक्ष्य भी देते हैं। कैसे साक्ष्य देते हैं? पुरातात्विक और साहित्यिक साक्ष्य भी देते हैं कि ये देखो पुरातात्विक भी मिल जाते हैं और साहित्यिक भी मिल जाते हैं। पुरातात्विक क्या मिलते हैं बच्चे? तो अब मोहनजोदड़ो से अड़तीस नरकंकालों का मिलना, ठीक है, वहां कहाँ से? तो मोहनजोदड़ो से अड़तीस नरकंकालों का मिलना। तो ये चार लोग क्या कह रहे हैं कि देखो देखो पुरातात्विक साक्ष्य मिल गए अड़तीस नरकंकाल, तो जरूर इन लोगों को आर्यों ने मारा होगा, ठीक है, किसने मारा होगा? आर्यों ने मारा होगा। ठीक है, इसके बाद साहित्यिक साक्ष्य भी दे रहा है कि देखो ऋग्वेद के अंदर हड़प्पा के लिए हरियुपिया शब्द का प्रयोग, ठीक है, नारमिनी शब्द का प्रयोग मोहनजोदड़ो के लिए किया गया। और देखो इनका एक देवता है पुरंदर, दुर्गों को तोड़ने वाला। तो ऋग्वेद में ऐसा कंटेंट निकालकर इन लोगों ने क्या कहा कि देखो देखो साहित्यिक सोर्स भी है, देखो आर्य बोल रहे हैं अपनी किताब के अंदर कि हमी ने किसको मारा है, आर्यों को मारा है। लेकिन एक चीज बताऊं, इसकी आलोचना होती है ना बच्चे, तो आप लोग देखोगे ना हड़प्पा सभ्यता का टाइम पीरियड कितना है बच्चे, 2350 से 1750, ठीक है। और वहीं हम लोग बात करें ना आर्यों का जो टाइम पीरियड है बच्चे, वो 1500 से 1500 से 600 बीसी तक देखने को मिलता है। तो देखो ना इन दोनों में आपको 250 साल की गैप देखने को मिलेगी। तो इसीलिए आलोचना जब होती है, विपक्ष में जब बात की जाती है, हम लोगों को वहां पर लिखना होता है कि भैया ऐसा नहीं है, क्योंकि दोनों सभ्यताओं के बीच में कालगत भिन्नता हम लोगों को देखने को मिलती है। कैसी भिन्नता देखने को मिलती है बच्चे? तो कालगत भिन्नता हम लोगों को यहाँ पर दोनों ही डायनेस्टी के अंदर या दोनों ही सभ्यताओं के अंदर हम लोगों को देखने को मिलती है। ठीक है बच्चे, इतना समझ में आया? तो आर्यों का आक्रमण पहला कारण ये बताया जाता है। ठीक है, चलिए दूसरा कारण क्या है बच्चे? तो दूसरा कारण बाढ़ माना जाता है। दूसरा सिंधु घाटी सभ्यता का, ठीक है, जो कारण माना जाता है वो क्या माना जाता है बच्चे? बाढ़। आप लोगों ने मूवी जो देखी होगी ना मोहनजोदारो, उसके अंदर बताया भी गया होगा कि किस प्रकार से सिंधु घाटी सभ्यता का अंत बाढ़ आने के द्वारा हुआ। तो इस मत का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया बच्चे? तो इस मत का प्रतिपादन किया गया जॉन मार्शल के द्वारा। किसके द्वारा किया गया बच्चे? तो जॉन मार्शल ने इस मत का प्रतिपादन किया। उनके द्वारा कहा गया कि जो मोहनजोदड़ो है, ठीक है, इसका 7 बार उजड़ना और 7 बार बसना यह इंगित करता है या इंडिकेट करता है कि ये जो सभ्यता थी इसका जो पतन हुआ होगा वो किससे हुआ होगा? तो सिंधु घाटी सभ्यता में जो बाढ़ आई उसी से हुआ होगा। ठीक है बच्चे, जलवायु परिवर्तन भी इसका कारण दिया जाता है बच्चे, क्लाइमेट चेंज। ठीक है, जलवायु परिवर्तन भी इसका कारण बताया जाता है। ठीक है, क्या बताया जाता है? जलवायु परिवर्तन। ठीक है, क्लाइमेट में कुछ इतिहासकार ये मानते हैं कि पहले यहाँ अच्छी ठंडी हुआ करती होगी, धीरे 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 यहाँ क्लाइमेट चेंज होने लगा, गर्मी पड़ने लगी, तो यहाँ के लोग इस गर्मी से त्रस्त होकर कहीं और पलायन कर गए होंगे। ठीक है, एक कारण एक कारण यही बताया जाता है कि नदी मार्ग में परिवर्तन। ठीक है, कुछ इतिहासकार ये कहते हैं कि क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता की जो आर्थिक संपन्नता थी ना वो नदियों से थी, लेकिन आगे धीरे धीरे हुआ क्या होगा, नदियों ने अपने मार्ग बदल दिए होंगे। जब इनके प्रमुख स्थल नदियों के मार्ग से दूर हो गए तो ये कहीं और पलायन कर गए होंगे, ऐसे भी सिद्धांत दिए जाते हैं। कुछ लोग भूकंप भी कारण बताते हैं, जैसे अमलानंद घोष। अमलानंद घोष ने कालीबंगा से जो भूकंप के साक्ष्य मिले उसके आधार पर यह कहा बच्चे कि भूकंप आया होगा और भूकंप से पूरी सभ्यता का क्या हुआ हो, अंत हुआ होगा। कुछ इतिहासकार महामारियों को भी क्या मानते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता के अंत का कारण मानते हैं, जैसे मलेरिया का फैल जाना।
चलो ये समझ में आया बच्चे, ये सब कारण मैंने आप लोग बताए हैं। ये सब क्या बताए बच्चे, मैंने आप लोगों को कारण बताए, एक एक करके आप लोग फटाफट फटाफट लिख सकते हो, ठीक है। चलिए इनको आगे बढ़ें, अगला क्वेश्चन देखें। अगला क्वेश्चन क्या बच्चे, अगला क्वेश्चन देखो, जमीन से मिलने वाला राजस्व मुगल साम्राज्य की आर्थिक बुनियाद थी, व्याख्या कीजिए। बिल्कुल आप लोग देखोगे ना, मुगल साम्राज्य की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार ही आप लोगों को भू राजस्व देखने को मिलेगा। और इसी भू राजस्व की वसूली के लिए उनके द्वारा एक डिपार्टमेंट बनाया गया जिसको दीवान कहा जाता था। क्या कहा जाता था? दीवान। और दीवान का जो प्रमुख अधिकारी होता था उसे आमिल गुजार कहा जाता था। ठीक है बच्चे, सिर्फ टैक्स वसूलने के लिए भू राजस्व को, ये जो मैं बोल रहा हूँ यही आप लोगों को वहां पर लिखना भी होता है, ठीक है। तो बात हो रही हम लोगों की कि जो मुगल साम्राज्य था इसकी अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार कोई था तो वो थी भू राजस्व। और भू राजस्व को वसूलने के लिए इनके द्वारा एक विभाग का निर्माण किया गया था और उस विभाग को जो नाम दिया गया बच्चे, उसका जो नाम दिया गया था उसको, उसका जो प्रमुख था दीवान था, ठीक है, और उसको प्रमुख को आमिल गुजार यहाँ पर कहा जाता था, ठीक है। अब बात करें इनकी भू राजस्व की जो पद्धतियां रही वो क्या-क्या देखने को मिलती है हम लोगों को, तो हम लोगों को एक बटाई प्रथा देखने को मिलती है। बटाई को भी दो भागों में बांटा जाता है, लंक बटाई, ठीक है, और एक खेत बटाई। लंक बटाई में क्या होता है बच्चे के पूरा जो <coughs> फसल फसल तैयार होने के बाद जब उसको रखा जाता था तो उसमें राज और किसान बांट लिया करते थे, ठीक है। खेत बटाई, खेत बटाई में क्या होता था, जब वो उसकी बुआई होती थी उसी समय, ठीक है, राज्य और उसका आधा आधा भाग निर्धारित कर दिया जाता था। तो बटाई प्रथा आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाए मिल जाएगी। इसके बाद आप लोगों को दहसाला बंदोबस्त देखने को मिलेगा। दहसाला बंदोबस्त को जब्ती प्रथा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? दहसाला। दहसाला अकबर के शासनकाल में मुगल साम्राज्य में हम लोगों को निर्मित होती हुई दिखाई देती है। क्या हुआ दहसाला बंदोबस्त में बच्चे, किसने निर्मित की थी अकबर के शासनकाल में? तो अकबर के नौ रत्नों में से एक टोडरमल हम लोगों को देखने को मिलते हैं। टोडरमल ने ही दहसाला बंदोबस्त का निर्माण किया था। और इसमें क्या किया था बच्चे, दहसाला बंदोबस्त में पिछले दस साल की जो फसलें थी, जो अलग अलग दस साल जो थे अलग अलग वर्षों में जो गेहूं चावल जो ये फलाना फलाना, उनका उन दस सालों में एवरेज निकाला गया कि क्या इनका रेट था उन दस सालों में, और वर्तमान साल में, ठीक है, वर्तमान साल में उसका एवरेज क्या है प्रतिशत, और इन दोनों का कुल करके फिर इनका एवरेज निकाल के फिर अकबर ने दहसाला बंदोबस्त में अपना क्या लिया, भू राजस्व वसूला था। ठीक है, एक बटा तीन अकबर ने भू राजस्व वसूला था दहसाला बंदोबस्त में। लेकिन बड़ी तगड़ी व्यवस्था थी, इससे जो अप एंड डाउन होता है ना कि किसानों को एक तरफा टैक्स ना लगे, तो पिछले दस साल का एवरेज और वर्तमान जो चल रहा है ना ईयर, उसका एवरेज लेकर ही अकबर ने क्या किया, उसका एवरेज निकाल के फिर भू राजस्व निर्धारित किया। ठीक है बच्चे, तो ये कुछ भू राजस्व पद्धतियां, फिर अकबर ने भू राजस्व वसूलने की एक व्यवस्था बनाई। ठीक है, फिर मनसबदारी तो मैं आप लोग बता ही चुका हूँ, मनसबदारी भी आप लोग लिख सकते हो कि मनसबदार यहाँ पर भू राजस्व वसूलने वाले अधिकारी हम लोगों को देखने को मिलते हैं। चलिए तो ये जम, जमीन से मिलने वाले भू राजस्व की कहानी थी मुगल साम्राज्य के अंदर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन हड़प्पा सभ्यता, सॉरी अगला क्वेश्चन, लॉर्ड कॉर्नवालिस के प्रशासकीय, न्यायिक एवं राजस्व संबंधी सुधारों का क्या कीजिए, वर्णन कीजिए, ठीक है बच्चे। वैसे आपको बता दूं बच्चे, लॉर्ड कॉर्नवालिस को न्यायिक सेवा का जनक कहा जाता है। किसका कहा जाता है? न्यायिक सेवा का, पुलिस सेवा का भी इसको क्या कहा जाता है, जनक कहा जाता है। क्योंकि पहली बार, पहले क्या होता था ना बच्चे, इनके कार्य को अलग अलग कर लो, ठीक है, प्रशासकीय कार्य, प्रशासकीय कार्य, न्यायिक कार्य और राजस्व संबंधी। पहले आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ जी, किसी को आता हो तो बताओ जल्दी से कि कॉर्नवालिस के राजस्व संबंधी कार्य क्या थे, न्यायिक संबंधी कार्य क्या थे। जब तक मैं पानी पी लेता हूँ, मेरी आवाज़ थोड़ी सी बैठ रही है यार बच्चों। चलो कमेंट करो बच्चों, आप लोग फटाफट बता दो। चलिए तो बच्चों बात करें हम लोग प्रशासकीय सुधार के अंतर्गत क्या किया गया था यहाँ पर, तो पुलिस व्यवस्था की शुरुआत की गई थी, पुलिस व्यवस्था की शुरुआत की गई थी, ठीक है। भ्रष्टाचार पर अंकुश, भ्रष्टाचार पर अंकुश, जो आधुनिक पुलिस व्यवस्था है ना, इसका जनक कहा जाता है बच्चे। पुलिस व्यवस्था और दरोगा जो आप लोग देखते हैं, दरोगा साहब, वो इसी ने रखने की व्यवस्था बनाई थी। किसने? कॉर्नवालिस के द्वारा। आधुनिक पुलिस व्यवस्था, भ्रष्टाचार पर अंकुश जैसे प्रशासनिक कार्य आप लोगों को देखने को मिलेंगे, ठीक है। न्यायिक न्यायिक सेवा का भी इसको जनक कहा जाता है, क्योंकि इसने प्रांतीय न्यायालयों की स्थापना की थी, प्रांतीय न्यायालयों की क्या की थी, स्थापना की थी। कलेक्टरों से, कलेक्टरों से, ठीक है, न्यायिक कार्य छीनकर, क्या छीनकर बच्चे, न्यायिक कार्य छीनकर, ठीक है, उन्हें कर वसूलने के राइट दिए थे इसने। क्या दिए थे उन्हें? कर वसूलने के राइट दिए थे, ठीक है। चलिए ये बात हुई हम लोगों की। फिर बात करें इसके राजस्व सुधार क्या थे, तो इसने स्थायी बंदोबस्त की शुरुआत की थी। किसकी शुरुआत की थी? स्थायी बंदोबस्त, ठीक है, परमानेंट सेटलमेंट की इसके द्वारा शुरुआत की गई थी। यही इसके क्या है बच्चे, कुछ सुधार हम लोगों को देखने को मिलते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़े बच्चे, तो ये कॉर्नवालिस के सुधार आप लोगों को देखने को मिलेंगे। आगे बढ़ते हैं, अब आप लोगों का अगला जो टॉपिक आ रहा है बच्चे वो ऐतिहासिक तिथियां आ रही हैं। क्या आ रही हैं बच्चे आप लोगों की? ऐतिहासिक तिथियां आप लोगों को देखने को मिलेंगी। इसमें हम लोगों को देखना है बच्चे, ठीक है, ऐतिहासिक तिथियों में, ठीक है, क्वेश्चन निम्नलिखित ऐतिहासिक तिथियों से संबंधित घटनाओं का क्या कीजिए, उल्लेख कीजिए। सबसे पहले बात करें एक सौ पिचासी ईस्वी, यहाँ क्या हुआ था बच्चे? तो यहाँ शुंग वंश की स्थापना हुई थी। यहाँ क्या हुई थी बच्चे? शुंग वंश की स्थापना की गई थी एक सौ पिचासी में। फिर आगे चल के बात करें हम लोग इठहत्तर एडी में क्या हुआ, तो बच्चे इठहत्तर एडी में हम लोगों को शक संवत की शुरुआत होती हुई दिखाई देती है। किसकी शुरुआत? शक कैलेंडर ये चलाया था कनिष्क ने अपने राज्याभिषेक के उपलक्ष्य में। यह आप लोगों को इसमें एक लाइन लिखना है। सात सौ बारह, सात सौ बारह में क्या लिखना है बच्चे? तो मोहम्मद बिन कासिम ने राजा दाहिर को सात सौ बारह में पराजित करके सिंध पे क्या कर लिया था, अधिकार कर लिया था। यह आप लोगों को इसमें लिखना है। तेरह सौ पच्चीस, तेरह सौ पच्चीस में क्या देखने को मिलता है बच्चे हम लोगों को कि मोहम्मद बिन तुगलक ने अपने पिता की हत्या करके गद्दी हासिल की थी। ठीक है, चलिए मोहम्मद बिन तुगलक शासक बना। पंद्रह सौ अट्ठाईस में हम लोगों को क्या देखने को मिलता है बच्चे? तो पंद्रह सौ अट्ठाईस में हम लोगों को चंदेरी का युद्ध देखने को मिलता है। किस किस के बीच देखने को मिलता है पंद्रह सौ छब्बीस में? तो ये हम, हम सॉरी पंद्रह सौ अट्ठाईस में तो ये मेदिनी राय जो कि चंदेरी के शासक थे और बाबर के मध्य हम लोगों को ये युद्ध देखने को मिलता है। तो पंद्रह सौ अट्ठाईस में चंदेरी का युद्ध, कौन सा युद्ध बच्चे? तो चंदेरी का युद्ध हम लोगों को देखने को मिलता है। कौन सा युद्ध देखने को मिल रहा है? तो चंदेरी का युद्ध देखने को मिल रहा है। फिर बात करें बच्चे पंद्रह सौ छब्बीस, किसकी बात करें हम लोग? पंद्रह सौ छब्बीस, पंद्रह सौ छब्बीस को क्या हुआ? ठीक है बच्चे, तो पंद्रह सौ छब्बीस को पानीपत का प्रथम युद्ध, पानीपत का, पानीपत का बच्चे प्रथम युद्ध लड़ा गया। इसमें इब्राहिम लोदी और बाबर आमने सामने हुए थे। और कब? इक्कीस अप्रैल पंद्रह छब्बीस को, इक्कीस अप्रैल पंद्रह छब्बीस को ये दोनों लोग यहाँ पर क्या हुए थे, आमने सामने हम लोगों को होते हुए दिखाई देते हैं। ठीक है, फिर बात करें तीन सौ उन्नीस, तीन सौ उन्नीस में क्या हुआ बच्चे? गुप्त संवत की शुरुआत की थी चंद्रगुप्त प्रथम ने। गुप्त संवत, संवत मतलब कैलेंडर। कब की बात है बच्चे? तीन सौ उन्नीस में अपने राज्याभिषेक के उपलक्ष्य में चंद्रगुप्त प्रथम ने, जो कि गुप्त वंश के शासक हैं, ठीक है, वास्तविक रियल फाउंडर कहा जाता है उनको गुप्त साम्राज्य का। फिर बात करें अठारह सत्तावन में, अठारह सत्तावन में क्या हुआ बच्चे? अठारह सत्तावन की क्रांति की शुरुआत हुई थी। किसकी शुरुआत हुई थी बच्चे? अठारह सत्तावन की शुरुआत हुई थी दस मई अठारह सौ सत्तावन से। चलिए उन्नीस सौ अट्ठाईस, उन्नीस सौ अट्ठाईस में क्या हुआ बच्चे? तो उन्नीस सौ अट्ठाईस में हम लोगों को नेहरू रिपोर्ट आती हुई दिखाई देती है। क्या देखने को मिलती है बच्चे? तो नेहरू रिपोर्ट, इसी पे आप लोगों को लिखना है, ठीक है, सॉरी नेहरू रिपोर्ट हम लोगों को देखने को मिलती है। ठीक है बच्चे, नेहरू रिपोर्ट। और उन्नीस सौ बयालीस में भारत छोड़ो आंदोलन, उन्नीस सौ बयालीस में क्या देखने को मिलता है? भारत छोड़ो, भारत छोड़ो आंदोलन हम लोगों को देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है? भारत छोड़ो आंदोलन हम लोगों को देखने को मिलता है। ठीक है बच्चे, ये हम लोगों की तिथियां थी। अब आगे बढ़ते हैं, अब मानचित्र का कार्य कर लें बच्चे हम लोग। किसका कार्य कर लें बच्चे? तो मानचित्र का कार्य और कर लेते हैं। ठीक है, मानचित्र का कार्य। अब देखो मानचित्र के कार्य में क्या करना है बच्चे, दिए गए भारत के रेखा मानचित्र पर निम्नलिखित स्थानों का अंकन चिन्ह द्वारा दर्शाएं तथा उनके नाम भी लिखिए। सही नाम तथा सही स्थान दर्शाने के लिए एक एक अंक निर्धारित है।
वह स्थान जहां छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व में मगध की राजधानी थी, यह आप लोगों का पहला क्वेश्चन है। ठीक है, दूसरा, वह स्थान जहां विजयनगर की सेना के प्रधानमंत्री रामराय की सेना को बीजापुर, अहमदनगर तथा गोलकुंडा की संयुक्त सेना ने पराजित किया था। ठीक है बच्चे, देखो यहां पूछ रहा है बच्चे मगध की राजधानी स्थित थी। ठीक है, मगध की राजधानी कहाँ स्थित थी, ठीक है, वो बताना है हम लोगों को। ठीक है, उसके बाद प्रधानमंत्री राम राय की सेना अहमदनगर, यहां हम लोग बात करेंगे बच्चे तालीकोटा की। किसकी बात करेंगे? तालीकोटा, जो विजयनगर साम्राज्य में पड़ता था। ठीक है, यहाँ तालीकोटा विजयनगर बनाना है हम लोगों को। ठीक है, यहाँ आप लोगों को वर्तमान में जो पटना है यहीं पर आप लोगों को पाटलिपुत्र देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा? पाटलिपुत्र। फिर वह स्थान जहां लाल किला स्थित है, तो लाल किला कहाँ स्थित है बच्चे? दिल्ली में। <coughs> ये पहले हम लोग निकाल रहे हैं। ठीक है बच्चे, फिर हम लोग इसका क्या कर देंगे, मैप के अंदर पूरा डायरेक्ट जाके फिल कर देंगे। फिर मैं आप लोग बता दूंगा कि कैसे क्या करना है आप लोगों को यहाँ पर। ठीक है, चलिए, तो बात हो रही बच्चे हम लोगों की, चलिए तो लाल किला दिल्ली में है। शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर है? तो ये राजस्थान के अजमेर में है। ये एक स्थान ये भरना है आप लोगों को बच्चे। ठीक है, वह स्थान जहां ताजमहल स्थित है, तो एक आप लोगों को आगरा। ठीक है, इतने स्थान आप लोगों को बताना है। कितने बताना है बच्चे आप लोगों को? इतने स्थान आप लोगों को बताना है। चलिए बात करते हैं एक एक करके, मैपिंग करें। चलो चलो बच्चों, ये मैप है। ठीक है, सबसे पहले जो आप लोगों ने पीछे देखा, ठीक है, कि हम लोगों को पाटलिपुत्र देखना है। क्या देखना है बच्चे? पटना, बिहार में। यहाँ आप लोगों को लिखना है पटना। ठीक है, पटना, पटना में ही क्या थी? मगध साम्राज्य की राजधानी स्थित थी। कौन? पाटलिपुत्र। ठीक है, चलिए आगे बात थी हम लोगों की दिल्ली। ये रही दिल्ली। दिल्ली में क्या है बच्चे? दिल्ली के अंदर क्या बात हुई थी हम लोगों की? दिल्ली के अंदर हम लोगों की बात हुई थी दिल्ली के लाल किले की। ठीक है, लाल किला कहाँ है? दिल्ली के अंदर। ठीक है, चलिए ताजमहल कहाँ है बच्चे? तो आगरा में। ठीक है, यहाँ लिख दो आगरा। ठीक है, आगरा। ऐसे ही आप लोगों को मैपिंग करना होती है। ठीक है, क्योंकि उसने क्या बोला है कि ताजमहल कहाँ स्थित है, तो आगरा में है, तो आगरा यहाँ पर लिखना पड़ेगा। उसने लाल किला बोला कहाँ स्थित है, तो दिल्ली में, तो दिल्ली लिखना पड़ेगा। ठीक है, मगध साम्राज्य की राजधानी बताना है तो ठीक है कहाँ स्थित थी, तो वर्तमान पटना में स्थित थी। ठीक है, ये बताना होगा। फिर बात करें राम राय और ये कहाँ पराजित हुए थे? कर्नाटक में, तो तालीकोटा में। कहाँ पराजित हुए थे? तालीकोटा में। ठीक है बच्चे, इसका उत्तर क्या होगा आप लोगों का? तालीकोटा होगा। तो ये कर्नाटक में तालीकोटा आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। अब क्या बचा है बच्चे, एक और हम लोग देख लें पीछे जाके। ठीक है, हमारा क्या बचा है इसमें से? ठीक है, शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह बच गई, अजमेर बच गया बच्चे हम लोगों का। क्या बच गया बच्चे? अजमेर हम लोगों का बचा। अजमेर कहाँ पड़ता है? राजस्थान में पड़ता है। कहाँ पड़ता है बच्चे? तो यहाँ अजमेर लिख देता हूँ मैं। क्या लिख देता हूँ यहाँ पर? अजमेर लिख देता हूँ। ठीक है, तो ये हम लोगों का मैपिंग कार्य भी हो गया। ये क्या हुआ बच्चे हम लोगों का मैपिंग। ऐसे ही आप लोगों को, ठीक है बच्चे, डायरेक्ट मत लिख देना लाल किला यहाँ है, ठीक है, ताजमहल यहाँ है। पहले आप लोगों को आंसर देना पड़ेगा। उसने आंसर ही तो पूछा है, आगरा, दिल्ली, ये वो फलाना फलाना, और लोकेशन एग्जैक्ट ना बता पाओ तो उस दिशा में बता देना उस राज्य के अंदर कि हाँ इस पूर्वी या दक्षिण पूर्वी क्षेत्र में ये स्थान पड़ता है। ठीक है बच्चे, तो ये हम लोगों का मॉडल पेपर था। ये क्या था बच्चे, हम लोगों का मॉडल पेपर था। ठीक है, इस पर ही हम लोगों ने क्या की है, विस्तार से आज चर्चा की है। ऐसे ही मॉडल पेपर अभी और लेकर आऊंगा, मॉडल पेपर आप लोग लगाते रहो। I hope आप लोगों को मजा भी आ रहा होगा पेपर लगाने के अंदर बच्चों, है ना बच्चों। कमेंट करके बता दो फटाफट से कि हाँ सर बहुत मजा आ रहा है मॉडल पेपर लगाने में। ठीक है, ऐसा ही आप लोग कमेंट करोगे ना तो मुझे और एनर्जी मिलेगी कि और आप लोगों के लिए क्या लाना चाहिए, मॉडल पेपर लाना चाहिए। जो लोग जुड़ते जाए ना वो सेशन को लाइक भी कर दिया करो, शेयर कर दिया करो, ठीक है, आप लोगों के जितने भी दोस्त यार हैं उनके बीच में। ठीक है बच्चे, तो बच्चों कल फिर से मैं आप लोगों के सामने प्रस्तुत होऊंगा एक नए मॉडल पेपर के साथ में, ठीक है, और उसको फिर से हम लोग बड़े, जैसे आप हम लोगों ने ये वाला मॉडल पेपर लगाया उसको भी हम लोग इसी प्रकार से करने वाले हैं। तो चलिए बच्चों, मिलते हैं हम लोग कल।